Hello everyone, तो स्वागत है आप सभी का magnet brains IIT JEE NEET channel पर। हम शुरुआत करते हैं आज के हमारे लेक्चर की, जिसका नाम है sets relation and terminologies part three. जी हाँ, अभी तक हमने पार्ट वन, पार्ट टू डिस्कस किए, बहुत सारी Terminologies डिस्कस की, हमने Sets सीखे, Sets के ऑपरेशंस पे काम किया, फिर हम ग्रेजुअली कार्टेशियन प्रोडक्ट के थ्रू रिलेशन पर शिफ्ट हुए और हमने types of relations को डिस्कस किया और उसी चीज़ को हम आगे बढ़ाते हैं और आज के लेक्चर में और चीज़ें डिस्कस करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। बट जैसा कि हम डिस्कस करते हैं, I like to tell you कि IIT JEE का Magnet Brains का मॉड्यूल आपके लिए क्या-क्या लेकर आया है और आपको क्या-क्या चीज़ें एब्सोल्युटली पूरी तरीके से फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती है। तो सबसे पहली चीज़, I hope आपको पता है, टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन वीडियोस, हर टॉपिक का एक प्रॉपर वीडियो सॉल्यूशन, हर हर चैप्टर के हर सब टॉपिक का एक proper video solution with a lot of illustrations और हर एग्जाम्पल का प्रॉपर वीडियो सॉल्यूशन। उसी टॉपिक पर, उसी पर based very well designed DPPs, daily, daily practice problems और उन डीपीपीज के भी वीडियो सॉल्यूशन। I hope आपको ये पता है, ये दोनों चीज़ें Magnet Brains की वेबसाइट पर आपके लिए अवेलेबल हैं। इसके अलावा सबसे ज़रूरी चीज़, हम इंश्योर करते हैं कि हम overall PYQs, MCQs, DPPs, live test, mock test, इन सब के थ्रू आपके कम से कम हर टॉपिक से मिनिमम 500 क्वेश्चंस जरूर प्रैक्टिस करवाएं। That is what we assure you of, right? Apart from that, weekly live doubt solving clarification sessions, मतलब आपके हर वीक आपके सारे डाउट्स जो एक्यूमुलेट होते हैं उन सब का live doubt clarification session Magnet Brains आपके लिए प्लान करता है। अपार्ट फ्रॉम that, पिछले 20 सालों के ना सिर्फ JEE Mains बल्कि जेईई एडवांस के भी पिछले 20 सालों के PYQs, past years के JEE Mains और एडवांस में पूछे गए क्वेश्चंस, ये भी हम chapter wise, topic wise discuss करेंगे। अपार्ट फ्रॉम that, सबसे ज़रूरी चीज़, आपकी जो भी जनरल क्वेरीज हैं, जो भी परेशानियां हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, उन्हें हम टाइमली रिजॉल्व करते रहेंगे। Will keep coming live और हम उन चीज़ों को भी एड्रेस करेंगे। So don't worry about that. और ये दो चीज़ें जो हमने डिस्कस की, सबसे ज़रूरी और सबसे खास बात इन सारी बातों में कि जब भी पूरा टॉपिक होगा, जब भी पूरा चैप्टर कंप्लीट होगा, उस चैप्टर का एक वन शॉट रिविजन, ताकि कोई भी चीज़ छूटे नहीं, मतलब हर चीज़ जो आपको पढ़ाई गई है वो फाइनली एक प्रॉपर तरीके से आपको रिवाइज करवा दी जाए। And yes, finally the test series, online test series, तो आप अपनी तैयारी को एवेलुएट कर पाएंगे अपने वीकली टेस्ट सीरीज के थ्रू भी और ऑनलाइन टेस्ट सीरीज के थ्रू भी, मतलब चैप्टर वाइज टेस्ट और एक ओवरऑल कंप्लीट ऐसे भी काफ़ी सारे टेस्ट आपके लिए अवेलेबल करवाए जाएंगे। विद that आज का लेक्चर शुरू करते हैं और देखते हैं आज आपके लिए क्या है। I hope आपको याद होगा हमने लास्ट लेक्चर में types of relations पे काफ़ी सारी बातें की। हमने बहुत अलग-अलग तरह के रिलेशंस समझे, जैसे बाइनरी Relations, Symmetric relation, reflexive relation, anti symmetric relation, transitive relation, उसी चीज़ों को हमने बहुत सारे अलग-अलग तरीके की चीज़ें एक्सप्लोर की। अब उसी कंटिन्यूटी को और थोड़ा आगे लेकर चलते हैं और आज देखते हैं आज हमारा सबसे पहला टाइप ऑफ रिलेशन क्या निकल कर आता है। वेल, वो सबसे ज़रूरी चीज़ types of relations में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल के आ रहा है। वो पॉइंट क्या है, ध्यान से सुनेंगे। वो पॉइंट है this is your phi, right? So phi is always a subset of A cross A. Phi is subset of all the sets in the world. I hope आपको पता है। Phi is what? Nothing. तो हर सेट में नथिंग तो होता ही है, मतलब कुछ नहीं होता है, मतलब हर सेट में कुछ ना कुछ होता है, पर कुछ नहीं भी तो होता है, मतलब हर सेट का एक सबसेट फाई तो होता ही है। बट यहाँ वो क्या कह रहा है, वो कह रहा है phi is a subset of A cross A, F is a relation on A. If this F, if this phi is a relation on A, then this relation is called the void relation on A. The void relation on A. तो ये जो phi जो सेट है, ये phi जो रिलेशन है, अगर मैं उसे F से डिनोट करूं, अगर ये जो phi हमारा रिलेशन है उसे मैं F से डिनोट करूं, तो वो कह रहा है this relation is called void relation. Obviously जैसे कि अगर हमारे पास एक सेट है ये A और A से मैं A का एक रिलेशन बनाता हूँ, बट फिलहाल मान लेते हैं इसमें मेरे पास कोई एलिमेंट ही नहीं है, अगर मेरे पास कोई कनेक्शन ही नहीं है, कोई मैपिंग ही नहीं हो रही है, तो हम इस तरह के रिलेशन को वॉइड या नल रिलेशन कहते हैं। बहुत बेसिक सी बात है, मतलब इसकी आप डिटेल्स में ना भी जाएं तो चलेगा, बस एक बेसिक सी Terminology है जो पता होनी चाहिए that void या नल रिलेशन क्या होता है। मतलब कुछ नहीं होता है तो हम उसे कहते हैं वॉइड रिलेशन, नल रिलेशन, मतलब there is nothing. मतलब उस नथिंग को मैं एक्सप्लेन कैसे करूं जब कुछ है ही नहीं। I hope you are getting my point. मतलब उसको पिक्चराइज करना है, इमेजिन करना मुश्किल होगा because there is complete void, there is no mapping, there is nothing, मतलब कुछ क्रिएट ही नहीं हो रहा है ना। I hope मेरी बात आपको समझ आ रही है। अगला पॉइंट बहुत ध्यान से सुनेंगे। Identity relation is always reflexive, but a reflexive relation need not be an identity relation. ये बात हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस की थी। हमने आइडेंटिटी रिलेशंस को समझा था और हमने रिफ्लेक्सिव रिलेशन को समझा था। रिफ्लेक्सिव में ऑब्वियसली अगर आप यहाँ पे वन मिल रहा है तो उसके अपोजिट यहाँ पे उसका इमेज वन मिलना चाहिए। अगर यहाँ टू है तो उसकी मैपिंग टू होनी चाहिए, अगर यहाँ थ्री है तो उसकी मैपिंग थ्री होनी चाहिए। बट रिफ्लेक्सिव में इनके अलावा और भी पेयर्स मिल सकते हैं, मतलब अगर one one two two three three मिल रहा है तो वन का टू या टू का थ्री या थ्री का वन भी मिल सकता है, मतलब ये एक्स्ट्रा पेयर भी हो सकते हैं। हमने लास्ट लेक्चर में ही ये बात की है। बट वो ये कह रहा है कि एक आइडेंटिटी रिलेशन में ये वाली चीजें हो जरूरी नहीं है। आइडेंटिटी का मतलब तो ये सर one one two two three three बस ये मिलना चाहिए, मतलब अगर यहाँ जो एलिमेंट है इनके एग्जैक्ट रेप्लिका यहाँ पर क्रिएट होने चाहिए। That's all about identity relations. मतलब आइडेंटिटी रिलेशन सारे जो होते हैं वो रिफ्लेक्सिव होते हैं। ऑब्वियसली दुनिया के सारे आइडेंटिटी रिलेशंस रिफ्लेक्सिव रिलेशन होंगे, बट ज़रूरी नहीं है कि सारे रिफ्लेक्सिव रिलेशंस आइडेंटिटी रिलेशन हो, क्योंकि रिफ्लेक्सिव में आइडेंटिटी के अलावा कुछ और पार्ट भी हो सकता है, तो ज़रूरी नहीं है ना कि वो आइडेंटिटी ही रहे। मतलब ऐसे समझ सकते हो कि जो आइडेंटिटी रिलेशन होता है ना वो रिफ्लेक्सिव रिलेशन का सबसेट होता है।
तो ऑब्वियसली जितने भी आइडेंटिटी रिलेशंस हैं वो रिफ्लेक्सिव तो हैं, बट सारे रिफ्लेक्सिव आइडेंटिटी हो ऐसा ज़रूरी नहीं है। I hope ये आपको बात समझ आ रही है। चलिए एक और बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी, I hope ये हमने बहुत बार डिटेल में डिस्कस किया है कि आपको मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि सिमेट्रिक और एंटी सिमेट्रिक एक दूसरे के अपोजिट हों। सिमेट्रिक बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट है साहब। सिमेट्रिक क्या होता है? सिमेट्रिक मतलब अगर एक्स वाई को रेप्लिकेट करे, मतलब एक्स की मैपिंग वाई मिल रही है तो वाई की मैपिंग अगर एक्स मिल जाए तो हम ऐसे रिलेशन को कहते हैं सिमेट्रिक। मतलब अगर आपको टू से थ्री मिल रहा है और थ्री से टू भी मिल जाए, मतलब ऐसे पेयर मिलने लगे, मतलब ए से बी, बी से ए, तो हम ऐसे रिलेशन को कहते हैं सिमेट्रिक। जहां पे एंटी सिमेट्रिक कुछ और ही बात है। एंटी सिमेट्रिक क्या है कि सर एक एक्स का वाई से रिलेशन मिल रहा है और वाई का एक्स से मिल रहा है, तो ऐसा सिर्फ तब हो जब एक्स और वाई इक्वल हो, मतलब सेम एलिमेंट हो। और ये तो हमारा एंटी सिमेट्रिक रिलेशन होता है। तो anti symmetric and symmetric are not opposite of each other, they two are different relations, ये these two are different types of relations. I hope आपको ये बात समझ आ रही है। तो चलिए जल्दी से दो चीज़ें हमने जो डिस्कस की हैं इससे आगे बढ़ते हैं। आप दोनों बातें याद रखिएगा कि सारे आइडेंटिटी रिलेशंस रिफ्लेक्सिव होते हैं, बट सारे रिफ्लेक्सिव आइडेंटिटी नहीं होते हैं। दूसरी चीज़, सिमेट्रिक और anti symmetric relations are not opposite of each other, ये दोनों अपने आप में इंडिविजुअल अलग अलग टाइप्स ऑफ रिलेशंस हैं। चलिए अगर यहाँ तक क्लियर होता है थोड़ा और आगे बढ़ेंगे। What is an inverse relation? Inverse functions पे हम आएंगे थोड़ी देर बाद, हम इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस पढ़ेंगे, हम इतनी सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे और उन सब का बेस है इनवर्स रिलेशन। अब इनवर्स रिलेशन होता क्या है, इवन हम बाइजेक्टिव फंक्शंस के बारे में बात करेंगे, हम one one on to functions के बारे में बात करेंगे, हम बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं, बट इन सब का बेस जो निकल रहा है, जो ओरिजिन है, वो है इनवर्स फंक्शन। मतलब इनकी जो you know जो बीज हम बोएंगे ना, जो सीड हम आज प्लांट करेंगे, वो इनवर्स रिलेशन, इन सबको यहाँ से समझा जाएगा। तो इनवर्स रिलेशन आप बेसिक सी लैंग्वेज में समझ के रखिए क्या होता है, बहुत ध्यान से सुनिए। वो कह रहा है आर अगर एक सबसेट है ए क्रॉस बी का, मतलब ए और बी का कार्टेशियन प्रोडक्ट ले लीजिए और उसमें से कोई सा भी रिलेशन डिराइव करिए, let's say are. फिर वो कह रहा है be a relation from A to B, then the inverse relation of R denoted by R inverse is a relation from B to A defined by this. बड़ी सिंपल सी बात है साहब, अगर A से B आपने एक मैपिंग कर रखी है, A से B आपने एक रिलेशन डिफाइन किया है, A में कुछ एलिमेंट्स हैं let's say और B में कुछ एलिमेंट्स हैं, और ये जो रिलेशन है डिनोट किया है R से, मतलब A set से B set की तरफ। A आपका डोमेन सेट हो जा रहा है और B set आपका रेंज सेट हो जा रहा है, जिसमें से कुछ एलिमेंट्स की कहीं ना कहीं किसी के साथ कुछ ना कुछ मैपिंग की गई है। अगर इसी मैपिंग को इन्वर्ट कर दिया जाए, इन्वर्ट करने का मतलब है मान लो यहाँ पे मेरे पास कुछ एलिमेंट्स हैं, एलिमेंट्स कैसे हो सकते हैं, मान लो ये था ए, ये था बी और ये था सी, मान लो ये एलिमेंट है डी और ये है ई और ये है एफ। तो अगर मैं आर इनवर्स डिफाइन करना चाहता हूं तो आर इनवर्स बड़ा सिंपल सा फंक्शन होता है, सॉरी बड़ा सिंपल सा रिलेशन होता है, मतलब अभी हम रिलेशन के कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं। तो आर इनवर्स डिफाइन करने के लिए सबसे पहले तो आपको बी को आगे लेना पड़ेगा, यानी अभी आपको जो रेंज था अब वो क्या बन जाएगा, डोमेन।
और आर इनवर्स बी से ए डिफाइन होगा। जैसे आर डिफाइन था ए से बी, तो अब आर इनवर्स बी से ए में डिफाइन होगा, मतलब बी के एलिमेंट्स की मैपिंग होगी ए की तरफ। तो बी से ए में आप जाएंगे और जब आप बी से ए में जाएंगे तो इस मैपिंग को हम कहेंगे आर इनवर्स। और आर इनवर्स की जब ये मैपिंग होगी तो मैपिंग कैसी होगी वो समझिए। जब आर में आप ए से ई की तरफ जा रहे थे तो आर इनवर्स में आप ई से ए की तरफ जाएंगे, ये होगी आपकी पहली मैपिंग। चलिए I hope आपको यहां तक समझ आ रहा है। इसके अलावा अब जब आप आगे बढ़ेंगे, इसके अलावा आगे सुनिएगा बहुत ध्यान से, अगली इनवर्स मैपिंग का जो अगला पार्ट होगा, जब हम यहां देख रहे थे ए से ई की मैपिंग तो अगली मैपिंग दिख रही थी बी से डी। तो जब बी से डी मैपिंग दिख रही तो यहां इनवर्स में जो मैपिंग होनी चाहिए वो होनी चाहिए डी से E. I hope you are realising, I hope you are realising. यहाँ पे मुझे क्या दिख रहा था, बी से D. I am really sorry मैंने ई यूज किया। यहाँ पे मैपिंग थी बी से डी, तो यहाँ पे जो मैपिंग होगी वो होगी डी से बी से डी। जब यहाँ था तो यहाँ होगा डी से बी। बस वो इनवर्स प्लॉट करने में मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहा हूँ। I hope आपको बात समझ आ रही है। मैं क्या कर रहा हूँ, ये वाला पार्ट उठा के यहाँ रख रहा हूँ और ये वाला पार्ट उठा के यहाँ रख रहा हूँ, तो पूरी मिररिंग कर रहा हूँ, मतलब पूरा इन्वर्ट कर रहा हूँ। तो आप प्लीज यहाँ से सुनिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। यहाँ पे अगली जो मैपिंग थी वो थी ई से एफ, तो इनवर्स में क्या हो जाएगा, एफ से ई। तो अगर मैं एफ यहाँ लिख लेता हूँ तो I am really sorry, this is not E, this is C. वो थोड़ा सा मैंने टाइप प्रॉपरली नहीं किया, तो this is C to F. तो ये जो मैपिंग होगी वो होगी एफ से सी। मतलब आर इनवर्स आपको समझ आ रहा है, हमने कुछ नहीं किया, हमने यहाँ का जो डोमेन था वो रेंज में कन्वर्ट किया, जो यहाँ की रेंज थी वो डोमेन में कन्वर्ट की। जो डोमेन के एलिमेंट्स थे डी ई एफ जो डिनोट कर रहे थे, जो मैप हो रहे थे ए बी सी से, अब उल्टा हो गया है, डी ई एफ अब मैप कर रहे हैं ए बी और सी को। तो this is all about R inverse. I hope आपको ये बात समझ आई। वो कैसे डिफाइन कर रहा है, आर इनवर्स कुछ नहीं है, वाई एक्स हो जाता है एक्स वाई का फॉर ऑल are. बड़ी सिंपल सी बात है, और इसे डिटेल में हम समझेंगे आने वाले चैप्टर्स के थ्रू। आप अभी तक जितना भी हमने पढ़ा है इसे नोट डाउन करिए। I hope आपने Relations के सारे नोट्स बनाए, अभी तक हमने जितनी भी चीज़ें पढ़ी हैं आप फॉलो कर रहे हैं प्रॉपरली। अब आगे चलते हैं। अगर इनवर्स रिलेशन समझ आया तो सबसे ज़रूरी एक और तरीका रिलेशन हमारे सामने आता है, इक्विवेलेंस रिलेशन। आपको याद होगा हमने तीन तरह के एक स्पेशल Relations पढ़े थे, सिमेट्रिक, रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव। इन तीनों Relations को अगर कोई भी रिलेशन फुलफिल करता है, मतलब कोई भी रिलेशन का अगर ऐसा हमें कॉम्बिनेशन मिलता है फॉर्चुनेटली, जो कि फॉर्चुनेटली अगर रिफ्लेक्सिव भी है, वो सिमेट्रिक भी है और अगर वो ट्रांजिटिव भी है, मतलब कोई रिलेशन अगर तीनों को फुलफिल करता है तो हम ऐसे रिलेशन को कहते हैं इक्विवेलेंस रिलेशन। देखो वो क्या कह रहा है, उसे ध्यान से पढ़ते हैं। वो कह रहा है let A be a non empty set, then a relation R on A is said to be equivalence relation if it is reflexive, if R is reflexive, if R is symmetric and if R is transitive. एक बहुत ही बेसिक से एग्जाम्पल के थ्रू मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। मान लो एक आर हम रिलेशन लेते हैं ना, तो पहले तो मुझे चाहिए वो रिफ्लेक्सिव हो। रिफ्लेक्सिव का मतलब क्या है, मान लो आर के अंदर कुछ एलिमेंट्स हैं, मैं नॉर्मल से सिंपल से स्टैंडर्ड से एलिमेंट्स ले लेता हूँ वन एंड टू, है ना। तो आर के अंदर एक एलिमेंट है वन, मतलब डोमेन सेट के अंदर की मैं एलिमेंट्स की बात कर रहा हूँ, और आर के अंदर एक एलिमेंट है टू।
तो तुम कुछ सोचो, अगर मुझे कहना है कि ये जो रिलेशन है सर ये वन और टू और लेट्स एक और एलिमेंट ले लेते हैं थ्री, कंफ्यूजन अवॉइड करने के लिए ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर हों। तो कहना है इसे फर्स्ट ऑफ ऑल अगर ये आर रिलेशन मैं चाहता हूँ रिफ्लेक्सिव रहे, तो रिफ्लेक्सिव की कंडीशन बड़ी सिंपल सी है कि वन के लिए वन, टू के लिए टू और थ्री के लिए थ्री तो मौजूद हो। I hope ये आपको बात समझ आई। बात बड़ी आसान सी थी कि अगर वन डोमेन में है तो रेंज में भी वन होना चाहिए, अगर टू डोमेन में है तो रेंज में भी टू होना चाहिए, और अगर थ्री डोमेन में है तो रेंज में भी थ्री होना चाहिए। अगर one one two two three three ऐसे हमें पेयर्स मिलते हैं तो हमारी पहली कंडीशन तो फुलफिल हो जा रही है कि हाँ हमारा फंक्शन सर रिफ्लेक्सिव तो है। आगे बढ़ते हैं, क्या हमारा फंक्शन ट्रांजिटिव, सॉरी क्या हमारा फंक्शन सिमेट्रिक हो सकता है? हाँ, बनाने की कोशिश करते हैं। मैं कुछ रैंडम से नंबर्स ले ले रहा हूँ, है ना। जैसे मैं एक कॉम्बिनेशन यहाँ पे बना लेता हूँ कि सर एक मेरे पास नंबर है वन कॉमा थ्री, ठीक है सर वन कॉमा थ्री है। तो क्या सर वन कॉमा थ्री होने पे मुझे एक और चीज़ चाहिए? जी हाँ बिल्कुल चाहिए। अगर सर वन कॉमा थ्री है तो सिमेट्रिक होने के लिए एक्स आर वाई के लिए मुझे वाई आर एक्स भी एग्जिस्ट करना चाहिए। यानी अगर वन थ्री को लीड कर रहा है, if one is coming before three, मेरे पास एक और पेयर होना चाहिए थ्री से लेके वन तक। I hope आपको समझ आ रहा है। ऐसे पेयर्स अगर एग्जिस्ट करने लग जाए, मतलब एक्स से वाई तो वाई से एक्स, अगर ये इस तरह के पेयर्स हमें मिलने लग जाएं तो हमारा रिलेशन सिमेट्रिक भी हो जाता है। मैं एक और एग्जांपल ले लेता हूँ। मान लो मेरे पास एक और नंबर है, लेट्स से थ्री से या रादर टू से ले लेते हैं, टू से सेवन। तो टू से अगर सेवन लीड कर रहा है, मतलब टू की मैपिंग सेवन से है, तो कहना है इसे मेरे पास एक और कंडीशन है कि सेवन की मैपिंग टू से होनी चाहिए थी, तभी जाकर मैं कहूँगा, तभी जाकर मैं कहूँगा कि ये जो रिलेशन है ये सिमेट्रिक है। I hope आपको समझ आ रहा है। अभी तक हमारी दो कंडीशंस तो फुलफिल हो चुकी हैं कि आर एक ऐसा रिलेशन है जो रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक दोनों है। यहाँ तक कोई परेशानी किसी भी स्टूडेंट को, यहाँ तक कोई भी डाउट है तो पूछिए, कमेंट बॉक्स में लिखिए। आगे बढ़ते हैं class. Now I want this relation to be transitive. I hope आपको ट्रांजिटिव की डेफिनेशन पता थी। अगर एक्स वाई को लीड करता है और अगर वाई जेड को मैप करता है तो एक्स भी जेड को मैप कर रहा हो, ऐसे रिलेशन को हम ट्रांजिटिव रिलेशन कहते थे। I hope आपको याद होगा। जैसे टू से हम फाइव पे जा रहे हैं, फाइव से अगर हम इलेवन पे जा रहे हैं तो मुझे टू से इलेवन को ले जाने वाला भी एक पेयर होना चाहिए। अगर ऐसी मैपिंग भी उसमें मौजूद है तो हम ऐसे रिलेशन को एक ट्रांजिटिव रिलेशन कहते थे। अगेन थोड़ा सा डिटेल में पढ़िए। अब बेसिक सी बात है क्लास, मुझे वन से वन और वन से वन थ्री मिल रहा है तो आई थिंक वन से थ्री भी मिल ही रहा है। जब जब कोई रिलेशन you know reflexive और सिमेट्रिक है तो वहाँ वहाँ इन इन पार्ट्स के लिए तो ट्रांजिटिव होगा। मतलब कंसर्न क्या है वो समझना क्लास। कंसर्न बड़ा सिंपल सा है, देखो ऐसे चेक करो, मुझे वन से थ्री मिल रहा है और थ्री से वन मिल रहा है, तो क्या मुझे वन से वन मिल रहा है? हाँ मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा, ये रहा। तो I hope अभी तक चीज़ें ट्रांजिटिव है। और समझो, देखो बड़ा इंटरेस्टिंग सा है, मुझे क्या मिल रहा है, ध्यान से देखना, मुझे वन से थ्री मिल रहा है और थ्री से थ्री मिल रहा है, I hope मेरा पॉइंट समझ आ रहा है। मैं क्या कह रहा हूँ, मुझे वन से थ्री मिल रहा है और थ्री से थ्री मिल रहा है, तो क्या थ्री से थ्री मिल रहा है? आपको मेरी लैंग्वेज समझ आ रही है? ये रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक होने से ये वाले पार्ट्स तो ट्रांजिटिव हो ही जा रहे हैं, बट प्रॉब्लम कहाँ आएगी हम वो समझने की कोशिश करते हैं। प्रॉब्लम जहाँ आएगी हम उसे वर्कआउट करने की कोशिश करते हैं। देखो मैं कुछ और थोड़े से सिनेरियोज क्रिएट करता हूँ और तुम्हें दिखाने की कोशिश करता हूँ कि देखो ये एक सिनेरियो है रिफ्लेक्सिव या रादर ट्रांजिटिव केस का। जैसे समझो बात को, ध्यान से सुनना। मान लो एक पॉइंट कुछ ऐसा होता जैसे कि मुझे कुछ दिया जाता टू से फाइव, है ना। तो पहली बात तो अगर मुझे इसे इक्विवेलेंस बना के चलना है तो टू से फाइव दिया है तो फाइव से टू भी होना चाहिए। I hope आपको बात समझ आई। या रादर मैं इसको एक थोड़ा दूसरा एग्जाम्पल लेता हूँ, मैं टू से थ्री ले लेता हूँ, है ना। बहुत ध्यान से सुनना, मैंने क्या लिया टू से थ्री। अब बहुत ध्यान से सुनना students, everyone please pay attention. मुझे क्या मिल रहा है, या रादर एक अलग एग्जाम्पल लेते हैं, मुझे टू सेवन मिल रहा है, सेवन टू मिल रहा है। मैं सेवन और इलेवन लेता हूँ क्लास, ध्यान से देखना। एनीवे वो इक्विवेलेंस बनने ही वाला है, बट फिर भी मैं एक अलग सा एग्जाम्पल लेके बताना चाह रहा हूँ कि देखो ऐसा भी होता है। मान लो एक सेवन है और एक इलेवन है। तो पहली बात तो यही, बहुत ध्यान से सुनना कि सर देखो आपका टू सेवन को लीड कर रहा है और सेवन इलेवन को रीड कर रहा है। I hope आप ट्रांजिटिव की डेफिनेशन समझते हो कि सर अगर टू सेवन को लीड कर रहा है और सेवन इलेवन को लीड कर रहा है तो क्या ट्रांजिटिव की डेफिनेशन कहती है कि सर टू जो है वो भी इलेवन को लीड करे। क्या आपको ये बात समझ आई? I hope transitive functions, transitive relations क्या होते हैं आपको समझ आ रहा है। मैं फिर से रिपीट करता हूँ अगर कंफ्यूजन है तो। हमारी कंडीशन क्या थी सर कि हमारा टू सेवन को लीड करता है, मतलब टू की मैपिंग सेवन से है और सर सेवन की मैपिंग इलेवन से है। तो ए से बी और बी से सी, तो ए से सी भी होना चाहिए, यानी टू से सेवन, सेवन से इलेवन, तो एक पेयर टू से इलेवन भी होना चाहिए। मैं बस एक इक्विवेलेंस रिलेशन बनाना चाह रहा हूं कि देखो रिफ्लेक्सिव हो सकता है तो कैसे हो सकता है, सिमेट्रिक हो सकता है तो कैसे हो सकता है, इक्विवेलेंस बनाने के लिए ट्रांजिटिव रिलेशंस कैसे एग्जिस्ट करेंगे, तो सारे मैं पेयर्स अलग अलग बना के बता रहा हूँ कि देखो ऐसी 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 चीजें होनी चाहिए और ये सब अगर फुलफिल हो रहा होगा तो मैं फाइनली उस रिलेशन को कहूँगा देखो ये एक ट्रांजिटिव, ये एक इक्विवेलेंट रिलेशन है। देखो जैसे यहाँ पे टू से सेवन, सेवन से इलेवन, तो मुझे एक पेयर ये भी चाहिए कि वहाँ पे टू से इलेवन भी मौजूद हो। और सर अगर टू से इलेवन है तो अभी सिमेट्रिक आपने होना इसे फिर से अवॉइड करवा दिया, क्योंकि सर टू से इलेवन है तो एक और चीज़ चाहिए, क्या सर ये इलेवन से टू भी तो होना चाहिए, क्योंकि सिमेट्रिक क्या होता है एक्स से वाई तो वाई से एक्स, तो टू से इलेवन गया तो इलेवन से टू। सर आपने इसको करते करते एक और गड़बड़ कर दी। गड़बड़ क्या कर दी कि सर अब आपने इसको रिफ्लेक्सिव होने से रहने दिया। कैसे रहने दिया कि सर one one two two three three तो था, बट आपने कुछ कुछ गड़बड़ कर दी। कैसी गड़बड़ कर दी, जब आपने सेवन टू बनाया तो आपको एक सेवन सेवन भी तो चाहिए था, क्योंकि रिफ्लेक्सिव कैसा होता है एक्स आर एक्स, तो अगर डोमेन में कोई एलिमेंट है तो उसकी सेम इमेज को डोमेन सॉरी रेंज में भी होनी चाहिए। तो अगर सेवन डोमेन में दिख रहा है तो सेवन कॉमा सेवन भी एक पेयर होना चाहिए। सर एक और गड़बड़ आप कर रहे हो, गड़बड़ क्या कर रहे हो कि सर आपने इलेवन यहाँ पे ले लिया है, अगर डोमेन में 11 भी आ रहा है तो 11 की भी मैपिंग मुझे मिलनी चाहिए, तो मुझे यहाँ पर 11 कॉमा 11 भी दिखना चाहिए। I hope आपको बातें समझ आ रही हैं एंड I am very sure हमने कुछ मिस नहीं किया है। देखो कुछ मिस नहीं किया है को कंसोलिडेट करने का बड़ा आसान सा तरीका है। मैं इसकी मैपिंग करता हूँ हमारे नॉर्मल प्लॉट पर, हमारे नॉर्मल जो मैपिंग वाला तरीका है अपना उस पर करता हूँ। बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से हम चीज़ को डिस्कस करने वाले हैं। ये हमारा डोमेन हो जाएगा और ये हमारा रेंज हो जाएगा। देखो डोमेन में मुझे क्या क्या दिख रहा है, मेजरली मुझे वन दिख रहा है, मुझे वन के अलावा थ्री दिख रहा है, मुझे थ्री के अलावा टू दिख रहा है और टू के अलावा मुझे डोमेन में सेवन और इलेवन दिख रहा है। तो मैं ये सारी चीज़ें लिख लेता हूँ, one two three seven and eleven. अच्छा, मुझे रेंज में क्या क्या दिख रहा है? सर मुझे रेंज में वन दिख रहा है, मुझे रेंज में टू भी दिख रहा है, मुझे रेंज में थ्री भी दिख रहा है और मुझे रेंज में सेवन और इलेवन भी दिख रहा है। I hope आपको ये मैपिंग समझ आ रही है। इक्विवेलेंस में उसने कहा ही क्या था, then a relation R on set A is said to be equivalent relation if. अब देखो कंडीशन, मैपिंग किन किन तरीकों से हो रही है, मैपिंग क्या क्या हो रही है और किस आधार पर, किस बेसिस पर हम जाकर फाइनली इसे क्लेम कर रहे हैं कि इक्विवेलेंस रिलेशन है। पहली बात तो रिफ्लेक्सिव बनाते हैं। रिफ्लेक्सिव क्या होता है क्लास? हर एलिमेंट की सेम इमेज होनी चाहिए। तो सर अगर यहाँ पे वन टू थ्री सेवन इलेवन है तो एनीवे यहाँ भी one two three seven eleven होना ही चाहिए, ये बेसिक रिक्वायरमेंट है, क्योंकि पहली कंडीशन ही क्या है कि वो क्या हो, रिफ्लेक्सिव। रिफ्लेक्सिव मतलब वन से वन की मैपिंग, टू से टू की मैपिंग, थ्री से थ्री की, सेवन की सेवन से, इलेवन की इलेवन से। I hope आपको याद होगा, अगर मैं इसे यहीं रोक दूं तो ये डेफिनेटली कैसा रिलेशन है, ये कैसा रिलेशन है ऑनलाइन स्टूडेंट्स, ये एक आइडेंटिटी रिलेशन है। I hope आपको याद आ रहा होगा। बट मैंने कहा था कि हर आइडेंटिटी रिलेशन रिफ्लेक्सिव तो होता है, बट सारे रिफ्लेक्सिव आइडेंटिटी नहीं होते, क्योंकि this is one of the reflexive relations, but this is not just limited to identity relation, इसमें और भी कॉम्बिनेशन है, और भी पेयर्स है। एनीवे रिफ्लेक्सिव तो है, रिफ्लेक्सिव इसलिए क्योंकि अगर one two three seven eleven है तो उनकी one two three seven eleven same mapping है। बट ये रिफ्लेक्सिव होने के साथ साथ सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव और भी कुछ कुछ है, है ना। कैसे देखो जल्दी से। अब सर मैंने ये देखा कि सर वन की थ्री से मैपिंग थी तो थ्री से वन की भी होनी चाहिए, मतलब अगर वन थ्री को लीड करता है। अब मैं कौन से वाले बना रहा हूँ क्लास, अब मैं सिमेट्रिक बना रहा हूँ। सिमेट्रिक बनाने के लिए ध्यान से देखिएगा, अगर सर वन थ्री को लीड करता है तो थ्री वन को लीड करे, ये कंडीशन होनी चाहिए। सर अगर टू सेवन को लीड करता है तो सेवन टू को लीड करे, यानी अगर टू से आप सेवन जाते हो तो सेवन से टू भी जाओ। I hope आपको समझ आ रहा है सिमेट्रिक क्या होता है, मतलब क्रॉस, अगर ये इसको जा रहा है तो सेम उसका इधर से भी जाना चाहिए। This is symmetricity. अच्छा एक और बात, मैंने एक गड़बड़ कर दी, एक छोटी सी गड़बड़ कर दी क्लास, मैंने एक पैर लिखना भूल गया। मुझे जस्ट अभी रियलाइज हुआ कि सर अगर सेवन कॉमा इलेवन है तो इसके लिए भी सिमेट्रिक पेयर होना चाहिए। तो सेवन कॉमा इलेवन के लिए जो पेयर बनना चाहिए मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, जस्ट बस ध्यान से सुनना। I hope you are realising seven comma eleven अगर सिमेट्रिक बनना चाहता है तो उसके लिए मुझे पेयर क्या बनाना पड़ेगा, इलेवन कॉमा सेवन। आप बस सारे पेयर देखो, आपका सब कुछ ठीक चलेगा। मतलब सर अगर सेवन से इलेवन गया तो इलेवन से सेवन भी जाना होगा। I hope आपको ये मैपिंग समझ आ रही है, मैं बहुत कॉम्प्लिकेट तो नहीं कर रहा हूँ। आगे चलते हैं क्लास। अगली चीज़, हमने I think almost बहुत सारे पेयर्स कवर किए हैं। हमने one one two two three three, I think seven seven और इलेवन इलेवन कवर किया। हमने one three three one two seven seven two seven eleven और इलेवन सेवन पेयर किया। अब बस हमारी एक ही कंडीशन बच रही है, प्रॉब्लम बस छोटी सी बच रही है कि सर अब आप ट्रांजिटिव वाली कंडीशन और फुलफिल कर लीजिए। ट्रांजिटिव वाली रिलेशन या कंडीशन क्या होती है सर? ट्रांजिटिव के लिए बस आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि सर जब आपका ये जो है कौन सर, सर ये टू से सेवन लीड हो रहा था और सेवन से इलेवन, तो आपका टू से इलेवन भी लीड करना चाहिए था। तो 11 से 2 और 2 से 11 एक मैपिंग और होनी है जो मैंने नहीं की। तो सर ये 2 से 11 और 11 से 2 वाली मैपिंग है, तो सिमेट्रिसिटी वाली मैपिंग है। और एक छोटी सी मैपिंग कि सर 2 से 7 था तो 7 से 11 होना चाहिए था। सो 2 से अगर 7 था तो 7 से 11 मैपिंग होनी चाहिए जो कि हो चुकी है। बस यही पार्ट मिसिंग था। तो जैसे ही आप इंश्योर करेंगे कि वो सिमेट्रिक और रिफ्लेक्सिव है, वहाँ पर ट्रांजिटिव आने लगेगा और ट्रांजिटिव होने लगेंगे। So this is all about an equivalence relationship. Equivalence मतलब क्या? बहुत बेसिक सी लैंग्वेज में सुनिए, बहुत बेसिक सी भाषा में। I think मैंने कुछ मिस नहीं किया, let me just cross check ताकि कुछ कंफ्यूजन ना हो जाए आपको। हमारे पास one two three four five, one two three seven eleven की सारी मैपिंग है। वन थ्री है तो थ्री वन है, टू सेवन है तो सेवन टू है। बस मुझे क्रॉस चेक कर लेने दीजिए ताकि आपका कुछ मिस ना हो। अगर सेवन इलेवन है तो इलेवन सेवन है और I think to eleven है तो इलेवन टू है। तो सिमेट्रिक, रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव भी है क्योंकि टू सेवन का सेवन इलेवन तो टू इलेवन भी है। बहुत बढ़िया। तो I think सारी चीज़ें सॉर्टेड हैं। अगर इलेवन टू है तो बहुत बढ़िया। I think ये पूरा एक प्रॉपर इक्विवेलेंस रिलेशन है क्योंकि ये रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव तीनों की कंडीशन फुलफिल करता है। मैं एक बहुत बेसिक से तरीके से समझा देना चाहता हूँ क्लास कि एक ट्रांजिटिव, एक, एक पूरा इक्विवेलेंस रिलेशन होता क्या है। आप प्लीज़ इस बात को समझिए। अगर एक रिलेशन इक्विवेलेंस है, अगर एक रिलेशन इक्विवेलेंस है तो मान लो मैं एक छोटे से एग्जाम्पल लेता हूँ, ए, बी और सी, ये अगर तीन एलिमेंट थे तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ तो इक्विवेलेंस रिलेशन होने के लिए ए बी सी के लिए यहाँ पे ए बी सी होने चाहिए। तो सबसे पहले तो हम इसको क्या बना देंगे क्लास, रिफ्लेक्सिव, मतलब ए का ए से मैपिंग, बी का बी से मैपिंग और सी का सी से मैपिंग। तो सबसे पहले I will ensure कि एक रिफ्लेक्सिव रिलेशन हो। अब अगर मैं इसमें कुछ और तिकड़म बढ़ाना चाहता हूँ, कुछ और कॉम्प्लिकेशंस बढ़ाना चाहता हूँ, फॉर एग्जाम्पल मैं इसको बनाना चाहता हूँ एक सिमेट्रिक, ऑल्दो ये सिमेट्रिक है, ये सिमेट्रिक है बाय the way, हाँ, बट इसमें चलो मैं कुछ और कॉम्बिनेशन बढ़ाना चाहता हूँ। जैसे मान लो मैं एक पेयर बना देता हूँ ए से सी, तो अगर एक पेयर बनेगा ए कॉमा सी तो सर सी कॉमा ए भी तो होना चाहिए। तो मान लो ये क्या हो गया, सिमेट्रिक। अब मान लो मैं एक नया पेयर you know ईजाद या डेवलप करना चाह रहा हूँ कि let's say sir ए से सी अगर पेयर है और मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए सी से एक और पेयर जा रहा है डी। अब देखो कंफ्यूज मत होना, मैं ट्रांजिटिव बनाना चाह रहा हूँ तो ट्रांजिटिव बनते बनते मैं रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक भी बना ही लूंगा, बहुत ध्यान से सुनना। सी से मैं कहाँ जा रहा हूँ, डी पर। तो पहली चीज़ तो जैसे ही आप सी पे डी, सी से डी पे गए तो आपने क्या किया, बहुत ध्यान से सुनना। सर आप पहले तो गए ए से सी पर और फिर आप गए सी से डी पर, तो कहना है इसे ए से डी की भी मैपिंग होनी चाहिए, तो ए से डी की भी मैपिंग होनी चाहिए। अब वापस आएंगे रिफ्लेक्सिव और सिमेट्रिक के डेफिनेशंस पे। तो रिफ्लेक्सिव बनाने के लिए अगर यहाँ डी है तो यहाँ भी डी होना चाहिए, अच्छा, सिमेट्रिक बनाने के लिए अगर ए डी है तो डी ए भी होना चाहिए, सिमेट्रिक भी हो गया आई थिंक मैंने कुछ मिस नहीं किया। और फाइनली ट्रांजिटिव भी हम फुलफिल कर चुके हैं। So this is how equivalence relations look like. I hope मैंने कुछ मिस तो नहीं किया है, बस थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सा है I think. A A B B C C D D, और अगर ए सी था तो सी ए था, ए डी है तो डी ए है, आई थिंक ये भी सही चल रहा है। और ए से सी और सी से डी था तो, तो, तो आई थिंक ए से डी भी है। तो आई थिंक मैंने सारी कंडीशंस फुलफिल की हैं, मतलब ये एक प्रॉपर सा हमारे पास तीनों कंडीशंस फुलफिल होता हुआ एक रिलेशन है। मतलब इसमें मुझे रिफ्लेक्सिव भी दिख रहा है ऑनलाइन स्टूडेंट्स, क्योंकि मुझे ए से ई, ए से ए, बी से बी, सी से सी, ये डेफिनेटली एक सिमेट्रिक रिलेशन भी है। मतलब अगर ए से बी है तो बी से ए, ऐसे एग्जाम्पल्स की मैं बात कर रहा हूँ। और अगर ये सिमेट्रिक है तो इसके साथ साथ ये ट्रांजिटिव भी है। ट्रांजिटिव क्यों हम इसे कह रहे हैं, क्योंकि अगर ए से सी और सी से डी था तो ए से डी भी था। बस एक एग्जाम्पल के तौर पर मैं बोल रहा हूँ, शायद कुछ और होगा वहाँ पर, but I hope you got my point. अगर कोई भी रिलेशन इन तीनों प्रॉपर्टीज़ को सेटिस्फाई करता है तो हम उस रिलेशन को एक ट्रां-, एक इक्विवेलेंस रिलेशन कहते हैं। I repeat, अगर कोई भी रिलेशन इन तीनों प्रॉपर्टीज़ को सेटिस्फाई करता है तो उस रिलेशन को हम कहते हैं इक्विवेलेंस रिलेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट सी प्रॉपर्टी है क्लास, इस पर क्वेश्चंस बनते हैं, क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो प्लीज़ इसे डिटेल में याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं क्लास नेक्स्ट प्रॉपर्टी की तरफ या नेक्स्ट टाइप की तरफ। अगला जो टाइप निकल के आ रहा है that is called partial order relation. बहुत इंपॉर्टेंट सा कंसेप्ट तो नहीं है, थोड़ा सा हायर लेवल ऑफ मैथमेटिक्स की तरफ हम बढ़ रहे हैं, बट अगर पूछ लिया जाए तो कोई गारंटी नहीं है। तो एक बार जल्दी से इस टर्म को समझ लेते हैं और याद रखेंगे। कोशिश करिएगा कि आप इसे ध्यान से समझें। पार्शियल ऑर्डर रिलेशन, जैसे इक्विवेलेंस रिलेशन था जहां पे हमें सिमेट्रिक, रिफ्लेक्सिव और ट्रांजिटिव बनाना था। बस इतना सा समझ के रख लो कि अगर कोई पार्शियल ऑर्डर रिलेशन है तो उसमें तीन चीजें होंगी, लेकिन वो कौन सी होंगी ध्यान से देखिएगा। उसमें हमारे पास उसको पार्शियल ऑर्डर रिलेशन कहने के लिए पहली बात तो वो रिफ्लेक्सिव होना चाहिए। बिल्कुल सर समझ में आता है रिफ्लेक्सिव क्या होता है। सर वो ट्रांजिटिव होना चाहिए और सिमेट्रिक के बजाय इस बार वो कह रहा है एंटी सिमेट्रिक होनी चाहिए। I hope आपको याद होगा एंटी सिमेट्रिक। एंटी सिमेट्रिक मतलब अगर एक्स वाई को लीड करे और वाई एक्स को लीड कर रहा है तो सिर्फ तब हो जब एक्स और वाई इक्वल हो, मतलब वो सेम हो। I hope आपको ये बात याद है। तो this is all about anti symmetric relation, मतलब एंटी सिमेट्रिक, ट्रांजिटिव और रिफ्लेक्सिव है। मतलब अगर सिमेट्रिक की जगह मैं जैसे ही एंटी सिमेट्रिक वर्ड यूज कर दूं तो वो रिलेशन इक्विवेलेंस के बजाय पार्शियल ऑर्डर रिलेशन होता है। बस आप इतना भी याद रखें तो काफ़ी है इस वाले पर्टिकुलर सेक्शन में। चलिए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं क्लास नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, नेक्स्ट हमारे एक अलग क्वेश्चन की तरफ जो हमें और क्लैरिटी देगा कि चीज़ें कैसे होती हैं। देखो ध्यान से, बहुत ध्यान से देखो। पार्शियल ऑर्डर रिलेशन को ही और डिटेल में थोड़ा एक्सप्लोर करते हैं इस एग्जाम्पल से। मतलब वहाँ मैंने एग्जाम्पल इसीलिए नहीं लिया कि यहाँ पे एक सीधा सीधा डेटा रखा हुआ है जिससे आपको पार्शियल ऑर्डर रिलेशन और डिटेल में समझ आएगा। Partial order relation, I hope, I hope आपको तीनों बातें याद हैं। पार्शियल ऑर्डर रिलेशन मतलब क्या सर? पहली बात तो वो क्या होना चाहिए, वो होना चाहिए रिफ्लेक्सिव। दूसरी बात वो क्या होना चाहिए, ट्रांजिटिव। I hope ये तीनों बातें, दोनों बातें पता है। और तीसरी सबसे ज़रूरी बात, वो सिमेट्रिक नहीं, सिमेट्रिक होता तो इक्विवेलेंस, वो सर एंटी सिमेट्रिक होना चाहिए। ये तीन बातें हमारे लिए बहुत ज़रूरी हैं किसी फंक्शन को आ, ये हमारा पार्शियल ऑर्डर रिलेशन कहने के लिए, राइट। बहुत ध्यान से सुनिए। तो इन तीनों कंडीशंस को देखते हैं और वेरीफाई करते हैं वो क्या बोल रहा है क्वेश्चन में। पहले क्वेश्चन पढ़ेंगे स्टूडेंट्स। I hope आपको ये बातें याद हैं कि किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी हिस्सा है कि आप उस क्वेश्चन को अच्छे से समझें पहले। तो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, let N be the set of all natural numbers. तो हमारे पास एन एक सेट है सारे natural numbers का। Let a relation R be defined on N, मतलब एक रिलेशन ले रहा हूं मैं सेट एन पर, मतलब दुनिया के सारे natural numbers के सेट पे मैं एक रिलेशन बना रहा हूं। I hope आपको बात समझ आ रही है। जैसे अभी तक हम सेट ले लिया करते थे ए, इस बार मैं सेट ए की जगह सेट ले रहा हूं एन, सारे natural numbers, और उस पर एक रिलेशन आर डिफाइन कर रहा हूं। अब रिलेशन क्या है सुनिएगा, ए और बी जैसे पेयर बनेंगे, I hope ये हम पेयर बनाते हैं, डोमेन में सारे ए, रेंज में सारे बी, पर वो कंडीशन ये कह रहा है ऑब्वियसली ए और बी दोनों ही natural numbers को बिलोंग करते हैं, मतलब ये भी सारे natural numbers होंगे, ये भी सारे natural numbers होंगे, मतलब यहाँ से हम सारे ए उठाएंगे, यहाँ से सारे बी उठाएंगे, बट ये जो सारे ए होंगे ये भी सारे natural numbers होंगे, ये जो सारे बी होंगे ये भी सारे natural numbers होंगे। बट कंडीशन रिलेशन की सबसे ज़रूरी part, the most critical part, definition क्या है कि A should be less than equal to B. I hope आपको ये दिखते ही क्लिक हो गया होगा कि सर मुझे तो चेक करने की भी ज़रूरत नहीं है, ये एंटीसिमेट्रिक होगा, क्योंकि आपको एंटीसिमेट्रिक पढ़ाते वक्त ही मैंने एग्जाम्पल दिया था less than equal to B, क्योंकि जब A less than equal to B होता है तो वो एंटीसिमेट्रिक ही तो होता है। I hope आपको क्लियर हो रहा है मैं एंटीसिमेट्रिक क्यों कह रहा हूँ इसे। सोचो, two is less than three, two is less than equal to three, three is less than equal to, impossible. मतलब क्या है दोनों बातें एक साथ ट्रू हो सकती हैं कि सर टू भी थ्री से इक्वल या उसके छोटा है और थ्री भी टू है उसके इक्वल छोटा है, मतलब दो नंबर आपस में एक दूसरे से एक साथ छोटे या इक्वल कैसे हो सकते हैं? तो ये तभी हो सकता है जब वो दोनों नंबर सेम हो। तो ये कैसा रिलेशन होगा, एंटीसिमेट्रिक। अगर कंफ्यूजन है तो मैं एक और एग्जाम्पल के साथ बोर्ड पर लिखकर क्लियर कर दूंगा, बट फिलहाल के लिए हम इसकी डेफिनेशन को और क्लियरिटी के साथ समझते हैं। वो कह रहा है show that R is a partial order relation. चलो हम एंटीसिमेट्रिक बाद में समझेंगे, पहले हम समझते हैं क्या है रिफ्लेक्सिव है। अरे सर है, जितने भी यहाँ पे एलिमेंट मिलेंगे, मान लो मैं कुछ स्टैंडर्ड नेचुरल, मैं सारे नहीं ले रहा हूँ, इनफाइनाइट natural numbers होते हैं, मैं दो चार लेके तुम्हें समझाता हूँ। जैसे मेरे पास तीन नेचुरल नंबर है, one two and three. Can I say कि सर वन जो है वो लेस देन इक्वल टू होता है वन से? हाँ सर होता है, लेस देन नहीं है बट इक्वल तो है। सर क्या two less than equal to होता है टू से? हाँ है, लेस देन अगेन नहीं है बट इक्वल तो है। सर क्या three less than equal to होता है थ्री से? हाँ। तो sir one comma one, two comma two, three comma three इस कंडीशन को फुलफिल करते हुए पेयर्स बनेंगे। और जैसे ही ऐसे सारे natural numbers के पेयर बनेंगे, मैं बिना सोचे समझे कहूँगा कि सर ये जो आर रिलेशन है वो रिफ्लेक्सिव तो है। I hope आपको ये बात समझ आ रही है। इसके अलावा क्या ये आर रिलेशन ट्रांजिटिव है, जरा चेक कर लेते हैं क्लास। आर रिलेशन के ट्रांजिटिव होने के लिए मुझे बताने की तक जरूरत नहीं है, तुम खुद सोच पाओगे। सर वन जो है मान लो थ्री से छोटा है और सर थ्री जो है वो मान लेते हैं फाइव से छोटा है, तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि वन और फाइव की भी तो मैपिंग होगी? क्यों होगी? क्योंकि वन और फाइव भी तो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करते हैं।
आई होप आपको समझ आ रहा है, ये नंबर इससे छोटा है और ये नंबर इससे छोटा है, तो वन तो फाइव से छोटा होगा ही होगा। आई होप आपको बात समझ आ रही है। तो इसे जितने भी कॉम्बिनेशन बनेंगे, मतलब अगर ए बी को लीड करेगा और बी सी को लीड करेगा तो ए तो डेफिनेटली सी को लीड करेगा ना। आई होप मेरी बात समझ आ रही है। मतलब अगर ए से बी की मैपिंग होगी और बी से सी सी की मैपिंग होगी इस कंडीशन को फुलफिल करते हुए, तो हमारा ब्रेन लॉजिकली इतना सोच पा रहा है आई थिंक कि ए तो सी को मैप करेगा ही करेगा ना, मतलब ए की तो सी से मैपिंग होगी ही होगी, क्योंकि वन थ्री से छोटा है थ्री फाइव से छोटा है, तो one undoubtedly you know naturally eventually one five से छोटा हो जाएगा। आई होप आपको ये बात समझ आ रही है। तो कहना इसे वो मैपिंग भी होगी, यानी मैं ऐसे समझा देता हूँ कि सर अगर वन टू से छोटा है और टू थ्री से छोटा है तो कहना इसे वन भी तो थ्री से छोटा होगा, तो ये ट्रांजिटिव वाली मैपिंग हुई। मैं तो बस एक एग्जांपल दे रहा हूँ कुछ तीन चुने हुए natural numbers पे, ये सारे natural numbers के लिए ट्रू है, मतलब ये हमारे सेट को सेटिस्फाई कर रहा है। अब फाइनली हम सबसे ज़रूरी चीज़ चेक करते हैं। आई होप आपको ये पॉइंट डाइजेस्ट हुआ कि ये ट्रांजिटिव क्यों है। अब सबसे ज़रूरी चीज़, क्या ये एक एंटी सिमेट्रिक रिलेशन है? जल्दी से वेरीफाई करते हैं। मैं एक ऐसा पेयर ढूँढने की कोशिश करता हूँ जिसके लिए x से y और y से x पे पहुंचा जा सकता है। आई थिंक ऐसा नहीं पहुंचा जा सकता, सिर्फ तब पहुंचा जा सकता है जब x और y इक्वल हो। अरे सर वन वन से छोटा है वन के इक्वल है, और हाँ सर वन वन से छोटा है वन के इक्वल है, मतलब आप, आप मेरी बात समझ पा रहे हो, मैं दो बार वन अलग अलग वन की बात कर रहा हूँ। तो ये तभी हो रहा है, मतलब आप समझो एक्स वाई को लीड कर रहा है और वाई एक्स को लीड कर रहा है, ये तभी हो रहा है जब एक्स और वाई सेम है। एंटी सिमेट्रिक की डेफिनेशन आई होप आपके ब्रेन में डाइजेस्ट हो रही है और आई होप आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो रहा है कि बड़ी सिंपल सी बात है, एंटी सिमेट्रिक रिलेशन अगर ये हुआ तो एंटी सिमेट्रिक होते ही, अच्छा ये सिमेट्रिक नहीं है ना, सिमेट्रिक होता मतलब क्या, आप ऐसा कभी नहीं कहते कि सर टू अगर थ्री से लेस देन इक्वल टू है तो आप ऐसा नहीं कहते हो कि सर थ्री जो है वो टू से लेस देन इक्वल टू होगा, नहीं ये गलत है। अगर ऐसा होने लग जाता तो ये रिलेशन इक्विवेलेंस रिलेशन हो जाता, ऐसा नहीं हो रहा है। अच्छा एक और बात मैं ये कह दे रहा हूँ कि ऐसा जरूरी नहीं है कि ये सिमेट्रिक नहीं है इसलिए एंटी सिमेट्रिक है। मैं बार बार ये कह रहा हूँ ये दोनों कॉन्ट्रडिक्टरी नहीं है, मतलब कोई सिमेट्रिक नहीं है तो एंटी सिमेट्रिक हो जाए, कोई एंटी सिमेट्रिक नहीं है तो सिमेट्रिक हो जाए, ऐसा कुछ नहीं है। बस यहाँ पे कोइंसिडेंटली ऐसा हो गया कि सिमेट्रिक तो वैसे भी नहीं है और हाँ फॉर्चुनेटली एंटी सिमेट्रिक है। और एंटी सिमेट्रिक कैसे है सर कि वन वन से छोटा है या उसके इक्वल है और ये वन इस वन से छोटा है इक्वल है, ये सिर्फ तब है जब वन और वन सेम है। मतलब आई होप आप मेरी बातें समझ पा रहे हो। एंटी सिमेट्रिक थोड़ा सा एम्बिगुअस स्टेटमेंट देता है, है ना। तो अगर ये समझ आया तो मैं ये कंक्लूड कर सकता हूँ कि जी हाँ सर ये एंटी सिमेट्रिक भी है। और अगर कोई रिलेशन रिफ्लेक्सिव, ट्रांजिटिव और एंटी सिमेट्रिक होता है तो हम कहते हैं वो रिलेशन कैसा है, वो रिलेशन एक पार्शियल ऑर्डर रिलेशन है। आई होप ये टॉपिक जो बहुत ही अजीब सा लगता है, जो टर्मिनोलॉजी सुन के ही बहुत डर लगता है, you know partial order, symmetric, anti symmetric, transitive, reflexive, मतलब अगेन ये these are very threatening, these are very frightening, you know, scaring terms, they intimidate students. I hope you got my point कि ये बहुत टफ नहीं है। अगर आप इनके न्यूएंसेस, अगर आप इनकी बारीकियां समझ लें तो ये बहुत डिफिकल्ट पार्ट नहीं है, आप इन चीज़ों को आसानी से क्रैक कर सकते हैं, राइट। थोड़ा और डिटेल में आगे समझते हैं क्लास, थोड़ी और चीज़ों को एक्सप्लोर करते हैं और एक और एग्जाम्पल लेते हैं। मैंने एग्जाम्पल डिलिबरेटली रखे हैं ताकि आपको मैं इन कंसेप्ट को ब्रेन में सेटल करवा पाऊँ कि देखो ये टर्म्स बहुत टफ लगती हैं बट ये टर्म्स बहुत आसान हैं, और अगर इनको सीख लोगे ना तो एग्जाम में सीधे इन टर्म्स पे क्वेश्चन आएंगे। मतलब बोलेगा इक्विवेलेंस रिलेशन, अगर आपको अब इक्विवेलेंस रिलेशन ही नहीं पता है तो आप कैसे पता करेंगे? और देखो इक्विवेलेंस रिलेशन तब पता चलेगा जब आपको ट्रांजिटिव, सिमेट्रिक और रिफ्लेक्सिव पता हो। I hope आपको बारीकियां समझ आ रही हैं कि चीज़ें बहुत डिटेल में हैं, चीज़ें बहुत गहराइयों में हैं, मतलब बहुत बहुत फाइननेस के साथ हमें चीज़ें पढ़नी होंगी। तो बहुत पेशेंस और बहुत संयम के साथ, बहुत you know बहुत ज़्यादा धैर्य के साथ हमें चीज़ें करनी होंगी। जस्ट बने रहिए, बी कंसिस्टेंट, बी परसिस्टेंट, मतलब स्ट्राइव एवरी डे, बस डेली लगे रहिए, डेली बने रहिए। जो भी लेक्चर्स पढ़ाए जा रहे हैं उन्हें नोट्स बनाइए, जो भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवाए जा रहे हैं पॉज करके पहले खुद से ट्राई करिए, जितनी भी D P Ps, M C Qs, P Y Qs मिल रहे हैं उन्हें खुद से प्रैक्टिस करिए, बस बने रहिए। अभी बहुत ज़्यादा आगे का मत सोचिए, अभी बस जो जो धीरे धीरे करवाया जा रहा है बस उसे करते चलिए, चीज़ें बहुत आसानी से होती चला जाएंगी, चली जाएंगी। और मटेरियल की जहाँ तक बात है, बिलीव मी, इतना वेल रिसर्च्ड, इतना वेल प्लान्ड, इतना सिस्टमैटिक, वेल ऑर्गेनाइज्ड मटेरियल है, मतलब हर जगह का क्रक्स, हर जगह का निचोड़, एक एक क्वेश्चन चुन चुन के मेटिकुलसली प्लान किया गया है, हर चीज़ deliberately with a motive, with an intent रखी गई है, हर चीज़ को किसी कारण से प्लान किया गया है। तो आप बस चीज़ों को फुल फेथ के साथ फॉलो करिए और यकीन करिए चीज़ें बेहतर होंगी। चलिए बहुत ध्यान से सुनते हैं क्लास। इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है, Let T be the set of triangles in a plane. So किसी एक प्लेन में जितने भी ट्रायंगल्स हो सकते हैं उनका सेट है T। मतलब इस प्लेन में जितने भी ट्रायंगल्स एग्जिस्ट कर सकते हैं, मतलब कुछ राइट एंगल ट्रायंगल हो सकते हैं सर, कुछ नॉर्मल इक्विलैटरल ट्रायंगल हो सकते हैं, कुछ आइसोसेलेस ट्रायंगल हो सकते हैं, कुछ स्केलिन ट्रायंगल हो सकते हैं, मतलब कोई भी तरह का ट्रायंगल हो सकता है, रैंडम कुछ भी, any any sort of triangle. So दुनिया के जितने भी तरह के ट्रायंगल्स हो सकते हैं, let's say they all lie on this plane. मतलब बोर्ड मान लो एक प्लेन है, इस बोर्ड पे मैं सारे तरह के ट्रायंगल्स बना चुका हूँ। So these are all planes, these are all triangles which are lying on this plane. अब वो क्या कह रहा है, प्लीज इस बात को समझते हैं। वो बोल रहा है सर कि मान लो एक रिलेशन है, अब रिलेशन की डेफिनेशन, हर बार रिलेशन की एक ना टेक्निकल, एक एक एक, एक अंडरस्टैंडेबल डेफिनेशन होगी, है ना। वो डेफिनेशन क्या है? This relation is defined by x r y where x is similar to y. Now, now this all fails, मतलब ये सब चीज़ें हट जाएंगी क्लास, क्योंकि अब हमें ये सारे तरह के ट्रायंगल नहीं चाहिए। उसने बोला है कि ये जो ग्रुप है, ये जो सारे ट्रायंगल्स का ग्रुप है, ये सारे वो ट्रायंगल्स है सर जो सिमिलर हैं, ये सारे ट्रायंगल्स। देखो उसने खुद लिखा है, वो खुद बड़ी क्लियर सी लैंग्वेज में लिख रहा है आपके लिए that these are all such triangles that x is similar to y. I hope आपको पता है सिमिलर ट्रायंगल्स कैसे होते हैं। सिमिलर मतलब एक ऐसा ट्रायंगल जिसको इनलार्ज करके कंप्रेस करके देखा जाए तो वही ट्रायंगल दिखे। मतलब मान लो थोड़ी देर के लिए ये एक ट्रायंगल है, है ना, ये एक ट्रायंगल है, इसका प्रोपोर्शन वही बना रहा है, मतलब अगर इसकी ये साइड की लेंथ है थ्री, इसकी ये साइड की लेंथ है फोर, इसकी ये साइड की लेंथ फाइव है और अगर ये नाइन्टी डिग्री है तो इसका सिमिलर ट्रायंगल क्या होगा? इसी प्रोपोर्शन में अगर इसको मैं इनलार्ज कर दूं, मतलब अगर इस थ्री को मैं बना दूं नाइन, मतलब थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तो फाइव को भी थ्री से मल्टीप्लाई कर दो कितना फिफ्टीन, और फोर को भी थ्री से मल्टीप्लाई कर दो कितना ट्वेल्व, और वही सेम एंगल कितना मेंटेन करो नाइन्टी डिग्री। तो ये ट्रायंगल सिमिलर है। I hope आपको ये बातें पता है। सिमिलर ट्रायंगल कंप्रेस होकर भी हो जाता है, मतलब इन सबको हाफ हाफ कर दूं, मतलब कंप्रेस करो या इनलार्ज करो, बस ये इंश्योर करो कि एंगल सेम रहे और साइड सेम प्रोपोर्शन में बढ़े। यही सब बातें आपने नाइन्थ स्टैंडर्ड में ट्रायंगल्स को लेके, सिमिलैरिटी को लेके पढ़ी होंगी। कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल्स क्या होते हैं क्लास? कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल सेम, मतलब वही का वही ट्रायंगल, वही साइज, वही डायमेंशन, वही एंगल के साथ अगर रिप्लिकेट कर दिया जाए, कॉपी पेस्ट, तो वो क्या होगा? कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल। वेल, हमारे लिए जो रिलेशन डिफाइन किया जा रहा है ये रिलेशन सिमिलैरिटी पर डिफाइन किया जा रहा है। मतलब ये कह रहा है कि एक्स और वाई अगर दो ट्रायंगल हैं किसी प्लेन में मौजूद, तो रिलेशन है कि एक्स और वाई सिमिलर हैं। मतलब अगर थोड़ी देर के लिए तुम समझना चाहो तो तुम इसको कह सकते हो कि सर ये जो है ये थोड़ी देर के लिए एक एक्स ट्रायंगल है और ये जो ट्रायंगल है अगर ये वाई ट्रायंगल है, तो हाँ एक्स और वाई उस कंडीशन को फुलफिल करते हैं, क्योंकि ये भी एक थ्री फोर फाइव साइड्स वाला राइट एंगल ट्रायंगल है और ये भी उसी कंडीशन को फुलफिल करने वाला इसी एक्स ट्रायंगल का similar triangle right angle triangle है। तो वो बोल रहा है आप प्रूव करिए कि ये जो आर है, ये जो आर है, ये जो हमारा रिलेशन है आर, वो एक इक्विवेलेंस रिलेशन है ऑन टी, मतलब इस प्लेन, इस ट्रायंगल के टी सेट पर। अच्छा, ट्रायंगल टी का क्या है? एक प्लेन में लाई करने वाले सारे ट्रायंगल, उस पर जो रिलेशन आर है ये इक्विवेलेंस रिलेशन है। सर हम भूल गए इक्विवेलेंस रिलेशन क्या होता था, जल्दी से याद करो। इक्विवेलेंस रिलेशन तीन चीजें, रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव। सबसे पहली बात, क्या रिफ्लेक्सिव कंडीशन यहाँ पे चेक होती हुई दिख रही है? जी हाँ। अरे सर कोई ट्रायंगल खुद के साथ तो सिमिलर होता ही है ना, आपको बात समझ आ रही है? रिफ्लेक्सिव क्या होता था, जल्दी से याद करो। रिफ्लेक्सिव मतलब मैं जल्दी से याद करवाता हूं, एक्स आर एक्स, मतलब क्या कोई ट्रायंगल खुद के ही साथ सिमिलर होगा? सर जब ट्रायंगल ही रिपीट कर दिया तो वो कॉन्ग्रुएंट है, वो सेम है, तो सिमिलर तो हो गई होगा। जल्दी से एक बार इस क्वेश्चन को खुद से अटेम्प्ट करो। अगर रिफ्लेक्सिव समझ आया तो एक बार देखो कि क्या ये ट्रांजिटिव और इक्विवेलेंस भी हो सकता है। क्वेश्चन पढ़ो और खुद से ट्राई करो इसके आगे, जल्दी से खुद से ट्राई करिए। I hope आपने खुद से ट्राई किया और समझा कि रिफ्लेक्सिव के बाद अब मैं इसे ट्रांजिटिव कैसे प्रूव करूंगा। अगर अभी भी रिफ्लेक्सिव को लेकर डाउट है तो मैं फिर से क्लैरिटी दे देता हूं जिन्हें रिफ्लेक्सिव समझ नहीं आया कि रिफ्लेक्सिव क्यों है। बड़ी आसान सी बात है साहब, क्या ये ट्रायंगल खुद के साथ सिमेट्रिकल है? हाँ है। मतलब क्या ये ट्रायंगल खुद के साथ सिमिलर है? I am really sorry, symmetrical word गलत यूज किया। क्या ये ट्रायंगल खुद के साथ सिमिलर है? सर है। मतलब ट्रायंगल ही वही है तो सिमिलर तो होगा ना। मतलब सोचो मैं थोड़ी देर के लिए, मेरे साइड में अगर मेरे ही सेम प्रोपोर्शन का एक आदमी खड़ा कर दिया जाता तो मुझसे सिमिलर होता, बट तुम सोचो मेरे ही साइड में मेरा एग्जैक्ट जुड़वा खड़ा कर दिया जाए, मेरा एग्जैक्ट सेम रेप्लिका क्रिएट कर दिया जाए, तो जब हम दोनों ही सेम है, मतलब जब हम दोनों कॉन्ग्रुएंट शेप्स हैं, तो सिमिलर तो होंगे ही होंगे ना। ये वही बात हो गई।
कि identical relation reflexive relation, I hope आपको याद आ रहा है। तो सिमिलरली मैं कहना चाह रहा हूँ कि कोई ट्रायंगल खुद के साथ तो सिमिलर ही होगा ना, वो तो वही है, तो एक्स आर एक्स तो रिप्लाई अप्लाई होगा। चलिए इक्विवेलेंस के लिए हमने पहली स्टेप पार की। अब चेक करते हैं क्या ये रिफ्लेक्सिव के साथ साथ सिमेट्रिकल है। अरे सर आप कैसी बात कर रहे हो, सिमेट्रिकल तो हो गई ना, क्या तुमने सोचा कैसे सिमेट्रिकल होगा? अरे सोच के बताओ जल्दी से, कैसे सिमेट्रिकल होना ही है। बेसिक सी बात है ना, मतलब ये तो वैसी बात हो गई, if Gajendra is my brother so I should be the brother of Gajendra. मतलब अगर एक मेल, मैं एक मेल हूं और गजेंद्र एक मेल मेरा भाई है, तो मैं भी तो गजेंद्र का भाई हुआ ना। मतलब बेसिक सी बात है सर, अगर एक्स वाई के साथ सिमिलर है तो वाई एक्स के साथ सिमिलर हो गए, तो कॉमन सी अंडरस्टैंडिंग है, मतलब इस क्वेश्चन को हम पढ़ के ही सॉल्व कर सकते हैं। मतलब अगर ये यस और नो या सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जाए और बोल दिया जाए कि पता करो इक्विवेलेंस है या नहीं, तो हम बोल ही सकते हैं ना कि सर अगर ये वाला ट्रायंगल, तुम सीधी बात है यार, ये तो कैसी बात हम कर रहे हैं कि सर अगर ये वाला ट्रायंगल इसके साथ सिमिलर है तो ये ट्रायंगल तो इसके साथ सिमिलर होगा ना, क्योंकि दोनों आपस में होते हैं, दोनों म्यूचुअली सिमिलर होते हैं। मतलब अगर ए बी के साथ सिमिलर है तो बी ए के साथ सिमिलर होता ही है, it's a mutual condition. मतलब let's say I have a partner, I have a wife, मतलब if I have a partner तो if she is my partner I am her partner, so it's pair wise, it happens pair wise. मतलब अगर ये इसके साथ सिमिलर है तो ये इसका भी सिमिलर है, मतलब इसके लिए अगर ये है तो इसके लिए ये है, तो दोनों आपस में पेयर वाइज सिमिलर तो होंगे ही होंगे ना। मतलब अगर कोई x के लिए कोई y exist करता है, मतलब x के लिए कोई y similar triangle है, तो डेफिनेटली सर उस y के लिए x भी तो सिमिलर होगा। तो हाँ सर ये रिलेशन सिमेट्रिकल भी है। I hope आपको डाइजेस्ट हो रहा है, I hope आपको समझ आ रहा है जो मैं कहना चाह रहा हूँ। नहीं आ रहा है तो लिखेगा, I will make it even more simpler, but I hope आप ये इमेजिन कर पा रहे हो कि एक ट्रायंगल किसी दूसरे ट्रायंगल के साथ सिमिलर है तो वो ट्रायंगल इस ट्रायंगल के साथ तो सिमिलर हो गई होगा ना। बड़ी बेसिक सी आसान सी बात है जिसमें हमें ज़्यादा डिटेल में डिस्कशन अब करने की ज़रूरत नहीं है। अब जल्दी से चेक करते हैं कि क्या ये ट्रांजिटिव भी होगा, और जैसे ही मैंने वर्ड यूज़ किया ट्रांजिटिव, क्या आपको क्लिक हुआ कि ट्रांजिटिव मतलब क्या? I hope आपको याद आ रहा होगा ट्रांजिटिव मतलब क्या। ट्रांजिटिव मतलब सर कि अगर एक x के लिए एक y triangle similar है और सर y triangle के लिए z triangle similar है, तो क्या मैं कंक्लूड कर सकता हूं कि x के लिए z triangle similar होगा? बिल्कुल होगा सर, क्यों नहीं होगा आप ये बोलो। आप ऐसे समझो, इस थ्री फोर फाइव के लिए सिमिलर ट्रायंगल था नाइन ट्वेल्व फिफ्टीन वाला। मैं एक और ट्रायंगल बना लेता हूँ सिमिलर सा यहीं पर, मान लो यहीं पर एक और बना लेता हूँ, let's say उसका थोड़ा सा मैं टू टाइम्स कर देता हूँ, मतलब थ्री का डबल सिक्स, फोर का डबल एट और फाइव का डबल टेन। ये वही प्रोपोर्शन में सिमिलर है। मतलब आप ऐसे समझो, प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा, फाइनली हम इस क्वेश्चन को कंक्लूड करने वाले हैं कि सर ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, तो ये दोनों तो होंगे ही होंगे ना।
I hope आपको ये बात डाइजेस्ट हो रही है। जब ये दोनों भाई हैं, वो दोनों भी भाई हैं, तो पहला और तीसरा शख्स भी तो भाई ही होंगे। क्या आपको ये बात डाइजेस्ट हो रही है? I hope आपको ये बात समझ आ रही है। तो कैन I finally conclude कि सर ये रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव तीनों हैं, और अगर ये रिलेशन रिफ्लेक्सिव, सिमेट्रिक और ट्रांजिटिव तीनों हैं, मतलब सीधी सीधी बात ये सर एक इक्विवेलेंस रिलेशन है। तो I hope आपको एग्जाम्पल, इसका सोल्यूशन डिटेल में समझ आया, और अगर इतना आया तो थोड़ा और आगे बढ़ते हैं और चीज़ों को डिस्कस करते हैं। जल्दी से कुछ चीज़ों को क्विकली रिवाइज करते हैं फटाफट। हमने जो तक अभी तक पढ़ा उसमें फटाफट की पॉइंट्स पहला निकल के आया था जो हमने डिस्कस किया था, ध्यान से सुनेंगे। अगर मेरे पास ये पॉइंट है, क्या पॉइंट है sir? If R is a relation from A to B then we also write A R B. ये तो बहुत बेसिक सी बात है, है ना? आई थिंक ये शायद, हाँ बिल्कुल सही। In an identity relation on A, every element of A should be related to itself only. ये तो हमने बात की है sir, identity one comma one, two comma two, three comma three. Reflexive से अलग होता है क्योंकि रिफ्लेक्सिव में इसके अलावा कुछ और भी हो सकता है। इसके अलावा A R B shows that A is the element of domain and B is the element of range set. I hope ये तो आपको मतलब सबकॉन्शियस ब्रेन में परमानेंटली सेट हो गई होंगी ना बातें, तो ये तो हम करते ही आ रहे हैं, है ना। मतलब ये क्या बात है सर, ये तो डोमेन ही होता है। अब तो आप भी हंस रहे होंगे कि सर ये क्या पढ़ा रहे हो, बट एक quick review I am trying to give you कि देखो ऐसे चीज़ें हैं और ऐसे चीज़ें होती हैं। फिर भी अगर किसी से कुछ मिस हुआ है तो ये फाइनली वो चीज़ें हैं जो हमारे लिए बहुत काम आने वाली है कि फर्स्ट एलिमेंट डोमेन और second element range. I hope ये सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हुए। अगर यहाँ तक सारी चीज़ें क्लियर हैं तो आगे बढ़ते हैं क्लास, बहुत ध्यान से सुनेंगे। कुछ अब number theory के बारे में बात करेंगे, मतलब आज अब हम नंबर्स के बारे में बात करेंगे। थोड़ा सा नंबर्स को लेकर इसलिए डिस्कशन जरूरी है क्योंकि Sets के थ्रू अब हम Functions की तरफ जाने वाले हैं। मतलब हमने सेट शुरू किया, कार्टेशियन प्रोडक्ट, धीरे से रिलेशन को इंट्रोड्यूस किया और अब सटली नंबर्स के थ्रू मैं तुम्हें Functions की तरफ लेके जा रहा हूँ। तो जैसे ही हम Functions पढ़ना शुरू करेंगे आपको नंबर्स पता होने चाहिए, नंबर्स के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि फंक्शन में जब हम डोमेन, को डोमेन, रेंज की बात करेंगे, इवन इतने तरीके की इतनी शानदार शानदार अलग अलग चीज़ें होंगी कि उसके लिए आपको नंबर्स का नॉलेज होना ही चाहिए। ऑल्दो आपको ये पता है, आपको ये सिक्स सेवन्थ एट्थ स्टैंडर्ड में भी बताया गया है, बट पता नहीं आपको कितने अच्छे से याद है। तो एक क्विक रिव्यू लेते हैं, एक क्विक रिविजन लेते हैं, एक क्विक रिकॉल करते हैं सारे नंबर्स को और फटाफट इस कहानी के थ्रू इस चैप्टर का सेकेंड फेज खत्म करते हैं और हम Functions की तरफ मूव करते हैं। इस चैप्टर का मतलब पूरा चैप्टर नहीं, इस टॉपिक का। अभी तो हमारा Sets, Relations and function शुरू हुआ है, एक बेसिक इंट्रोडक्टरी पार्ट्स चल रहे हैं। हमारा part one, part two and part three, जो आज अभी पार्ट थ्री देखना है, अभी हम बस Functions के इंट्रोडक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं। अभी तो ऑपरेशंस आएंगे, रेंज, डोमेन, ग्राफ्स, ट्रांसफॉर्मेशन, बहुत कुछ आने वाला है। तो बस बने रहिए, लगे रहिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। चलिए जल्दी से नंबर्स की बात करते हैं। I hope you understand, जब नोमैड्स हुआ करते थे, जब हम घूमा फिरा करते थे, जब बंजारे हम हुआ करते थे, जब आदि मानव वाले, अगर मैं उस बाबा आदम के ज़माने की बात करूँ तो हमारे पास धीरे धीरे जब हमने अपनी sense, basic calculation, basic intelligence develop की तो हमने चीज़ों को कैलकुलेट करना शुरू किया है ना। जैसे उनके पास एनिमल्स हुआ करते थे तो पत्थर के थ्रू काउंट किया करते थे। तो first of all what they needed was, what they realised कि हमें काउंट करना है, मतलब मेरे पास इतने एनिमल्स हैं, मेरे पास इतनी यू नो इतने इतने पत्थर है, मेरे पास इतने घर हैं। तो they started counting like one two three four five six. So basic counting के लिए, चीज़ों को काउंट करने के लिए वी नीडेड natural numbers. तो natural numbers I hope I need not tell you. Natural numbers हमारे कहाँ से शुरू होते हैं क्लास? वन टू थ्री, और ये सारे हमारे जो नंबर्स हैं ये जो चलते चले जाते हैं जिसकी कोई कहानी खत्म नहीं होती इन्फिनिटी तक, ये सारे हमारे natural numbers होते हैं। सो बेसिक काउंटिंग के लिए जो हम नंबर्स यूज़ करते हैं वो natural numbers. और I hope मुझे बताने की जरूरत नहीं, कन्वेंशनली या ट्रेडिशनली इस नेचुरल नंबर के सेट को हम किससे डिनोट करते हैं स्टूडेंट्स? इस नेचुरल नंबर के सेट को हम कैपिटल एन से डिनोट करते हैं। I hope आपको ये बात पता है। अगर इतना समझ आया तो जल्दी से अब हम integers की बात करेंगे। I hope natural numbers मुझे और बातें बताने की जरूरत नहीं है। अच्छा, नेचुरल में अगर और बातें करूँ भी तो मैं क्या बात कर सकता हूँ कि सर होल नंबर्स क्या होते हैं? नेचुरल नंबर के साथ धीरे से हमने आर्यभट्ट जी ने जीरो का इन्वेंशन किया। जीरो मतलब ये नाइन पे आगे रुक गए थे, ये टेन चाहिए था तो टेन पता नहीं कैसे करते थे, तो टेन, इलेवन या ट्वेंटी या हंड्रेड के लिए हमने जीरो इन्वेंट किया। अब जीरो जब इन्वेंट हुआ तो उसके बहाने अब हमने बोला जैसे कि मान लो मेरे पास जीरो एनिमल्स है, मतलब दो तरीके हैं, तो मैं कहूँ आई हैव नो एनिमल्स या फिर आई से आई हैव जीरो एनिमल्स, मतलब this is just a positive way of saying it, है ना। मतलब if I want to say that I have some money, I can say that I have zero money, मतलब मैं पॉजिटिवली कह रहा हूँ ना, इट्स लाइक दैट। तो पॉइंट इज, जब मुझे होल नंबर्स की जरूरत पड़ी, इसको किसी भी तरीके से डिनोट कर सकते हो, conventionally it is denoted by W. तो natural numbers में एक और अगर नंबर्स इंटीजर ऐड कर दिया जाए विच इज जीरो, तो जीरो से लेके इन्फिनिटी तक के हमारे ये सारे numbers are called whole numbers. I hope ये बहुत बेसिक सी बातें हैं जो आपको पता है, बस इनकी ज़रूरत लगने वाली है अब आने वाले चैप्टर्स में। तो जब मैं यूज़ करूँ term natural, integer, you know real, fraction, irrational, rational, तो आपको पता हो कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो इसलिए एक you know to be to मेरे खुद के कंफर्मेशन के लिए, मेरी खुद के अश्योरेंस के लिए कि हाँ जब मैं ये वर्ड यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे पता हो कि हाँ ये आपको पता है, कि जब मैं बोलूँ इरेशनल तो मुझे बस एक इल्म रहे कि हाँ आपको इरेशनल पता है कि क्या होता है, इसलिए मैं पढ़ा दे रहा हूँ। तो बहुत ध्यान से सुनिए। नेचुरल और होल नंबर के बाद जो अगली टर्म हमारे पास आती है दैट इज कॉल्ड integers. सारे natural numbers के साथ अगर मैं उसके साथ नेगेटिव और जीरो और ले लूँ, मतलब होल नंबर्स के साथ मैं सारे पॉजिटिव natural numbers का नेगेटिव भी ले लूँ, तो वो क्या हो जाता है integers. आई होप आपको पता होगा। मतलब बेसिकली काउंटिंग करते वक्त जब ये कंसेप्ट आने लगा कि लेट्स से मैं कहूँ कि मतलब मैं बहुत अजीब सा स्टेटमेंट देने वाला हूँ, तो मैं natural regular day to day life में बात डाइजेस्ट ही नहीं होगी, बट मैथमेटिकली हम इसे कह सकते हैं। लेट्स से मैंने किसी से दो गाय उधार ली, या मैंने किसी से लेट्स से दो सौ रुपये उधार लिए, तो मेरे पास हैं दो सौ रुपये, but I would say I have minus two hundred rupees, क्योंकि वो किसी और के हैं। मतलब this is a mathematical way of saying this statement. I hope you are getting my point. तो मैं कहूँगा कि if I have minus two hundred rupees, it means I am trying to say मेरे पास दो सौ ही हैं, बट वो माइनस में है, मतलब वो किसी और के लिए हुए हैं which I am suppose to return. तो जब ऐसी चीज़ें जनरेट हुई, जब इस तरीके की चीज़ें डेवलप हुई, तो हमें नेगेटिव नंबर्स की, मतलब नेगेटिव integers की भी ज़रूरत पड़ी। तो इस तरीके से अब नेचुरल और होल के बाद फाइनली ओवरऑल हमें एक integers का सेट मिला। तो integers के सेट को जनरली जेड से डिनोट किया जाता है और integers के सेट में जो सारे नंबर्स होंगे वो कुछ ऐसे होंगे, मतलब ऑब्वियसली बीच में हमारा नंबर होता है वन, ज़ीरो, इसके बाद वन, टू, थ्री, ये चलती चली जाएगी इन्फिनिटी तक कहानी। और नंबर स्केल पे जो हम लेफ्ट हैंड साइड रीड करेंगे वो नंबर्स होंगे minus one, minus two, minus three, और ये भी कहानी माइनस इन्फिनिटी तक चलती चली जाएगी। तो ये सारे जो नंबर्स हैं these are called all the integers. I hope बहुत बेसिक सी बातें हैं, आपको समझ आ रही हैं, कोई कन्फ्यूजन नहीं है इन चीज़ों को लेकर। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं क्लास, integers. I hope ये बहुत बेसिक सी बात है। अब ये कुछ बातें हैं क्योंकि क्वेश्चन में पता है वो क्या कह देगा, वो कह देगा पॉजिटिव integers. तो अब बच्चे क्या सोचते हैं, मतलब obviously you all are start thinking और टेकिंग it as an assumption कि आप जीरो को भी पॉजिटिव इंटीजर मान लेते हो। आप बोलते हो जीरो पे तो कहाँ साइन लगा है, तो साइन नहीं लगा मतलब पॉजिटिव है, क्योंकि नेगेटिव नंबर से आप साइन लगाते हो। तो जीरो एक ऐसा नंबर है which is neither negative nor positive, मतलब जीरो को मैथमेटिकली बहुत डायलेमा है मैथमेटिशियंस के बीच, वो जीरो को ना इवन कहते हैं ना ऑड कहते हैं, और ऐसे ही प्राइम वाइम को लेके भी चलता है। मतलब जीरो थोड़ा अजीब सा नंबर है, जीरो को लेके क्लासिफिकेशन आप नहीं कर पाओगे। मतलब कोई कहेगा कि सर जीरो इवन हो सकता है क्योंकि जिसका भी यूनिट डिजिट zero two four six eight हो वो इवन है, तो जीरो का यूनिट डिजिट जीरो है तो इवन होना चाहिए by that definition. But problem ये कि इवन और ऑड का क्लासिफिकेशन ही नेचुरल नंबर से शुरू होता है, तो जीरो उस क्लास से ही बाहर हो गया, मतलब वो उस रेस में ही नहीं दौड़ रहा है ना जिस रेस में आप लोगों को कैटेगराइज कर रहे हो। तो this is how things are getting sorted. आप बस बातों को ये समझिए कि अगर कोई आपसे कहे कि सारे पॉजिटिव integers ले लो, तो पॉजिटिव इंटीजर्स जीरो से शुरू नहीं होते, पॉजिटिव इंटीजर वन से शुरू होते हैं। मतलब बेसिकली पॉजिटिव integers का मतलब natural numbers. अच्छा, इसके अलावा उसको हम डिनोट करते हैं आई प्लस या एन से। आ, मैंने शायद गड़बड़ कर दी, गड़बड़ ये कर दी है कि integers को, I am really sorry, मुझे थोड़ा क्रॉस चेक करना पड़ेगा, मतलब I am forgetting this proper convention, ये जेड है या आई, मुझे करेक्ट करिएगा, I am not very sure, but ये जेड और आई में से कुछ है, I am forgetting this point कि ये जेड है या आई, है ना। तो जेड और आई में से कुछ है। अभी चूंकि वो आई लिख रहा है इसलिए मैं आई ले ले रहा हूँ, है ना, बट जहाँ तक मुझे याद आ रहा है वो जेड भी होता है, वैसे जेड कॉम्प्लेक्स नंबर्स के लिए भी जाता है, बट जहाँ तक मुझे याद आ रहा है कुछ बुक्स रेफर करती हैं जेड को भी एज एन इंटीजर, मतलब वो डिपेंड करता है, आप क्वेश्चन में कुछ भी लें वो क्वेश्चन में दे देगा कि Z denotes the set of all integers and denotes the set of all natural number, generally question में वो दे देते हैं। तो this keeps on varying, मतलब ऐसा कुछ फिक्स नहीं है, बट हाँ कुछ कन्वेंशंस हैं, कुछ ऑथर्स ने अपने अपने डेवलप किए हैं कुछ ट्रेडिशंस, उसको हम फॉलो कर रहे हैं। इसके अलावा I hope आपको ये बात पता है, अगर कोई कहे नॉन नेगेटिव integers, अब नॉन, चलो पहले यही समझ लेते हैं, ये जो integers है minus three, minus two, one, ये सारे माइनस इंटीजर्स चले आ रहे हैं, इनको हम कहते हैं नेगेटिव integers और इनको हम आई माइनस से डिनोट करते हैं। तो क्वेश्चन में दिया जा सकता है कि ये आई माइनस का सेट है, तो आपको क्लिक होना चाहिए कि सारे नेगेटिव integers हैं। एक और बड़ी बात कि जब जीरो से इंटीजर शुरू होते हैं तो हम इन्हें कहते हैं या तो होल नंबर, ये हम बात कर चुके हैं, या फिर इन्हें हम कहते हैं नॉन नेगेटिव इंटीजर।
अब बात समझो, जब आपने बोला है पॉजिटिव इंटीजर है तो पॉजिटिव इंटीजर मतलब वन से शुरू हो रहा है, बट अगर कोई कहे कि ये नॉन नेगेटिव इंटीजर है तो आप फिर से ये बात मत करना कि सर नॉन नेगेटिव मतलब पॉजिटिव, मतलब वन से शुरू होना चाहिए। नहीं, अगर कोई कहे कि ये नॉन नेगेटिव integers का सेट है, मतलब पॉजिटिव एंड जीरो का सेट है, मतलब पॉजिटिव एंड जीरो का यूनियन है, यानी कि जब आपसे कोई कहे नॉन नेगेटिव तो आप शुरुआत करेंगे जीरो से इन्फिनिटी तक। सिमिलरली अगर कोई कहे नॉन पॉजिटिव, नॉन पॉजिटिव तो वन से लेकर इन्फिनिटी तक के हटा दो तो बचे क्या, जीरो से माइनस इन्फिनिटी तक के। मतलब नॉन नेगेटिव और नॉन पॉजिटिव में जीरो भी इंक्लूड हो जाता है, ओनली पॉजिटिव ओनली नेगेटिव में वन से और माइनस वन से कहानी शुरू होती है। I hope आपको integers को लेके ये सारी बातें समझ आई और यहाँ तक कोई परेशानी नहीं है। कोई भी डाउट है तो प्लीज़ पूछिए। There comes the most important part, rational numbers. Rational numbers क्या होते हैं, रैशनल नंबर्स को कैसे ब्रेक किया जाता है, कैसे वर्कआउट किया जाता है, ध्यान से समझते हैं। ऐसे समझो क्लास, मतलब रैशनल की कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग सी है। रैशनल आर लाइक, अब समझो मैं मैं धीरे धीरे they started you know cultivating crops etcetera. तो क्या हुआ कि जैसे मैं 4.5 केजी शुगर खरीद रहा हूँ, तो अभी 4.5 कैसे मेजर करोगे आप? तो अभी तक इंटीग्रल वैल्यू कैलकुलेट कर रहे थे ना, चार या पाँच या छः। अभी 4.5 क्या आने लगा, तो जो 0.5 आया है, जो फ्रैक्शन आया, वहाँ पे हमें रैशनल नंबर्स की जरूरत पड़ी। मतलब रैशनल मतलब अब नंबर्स को जब p by q form में डिफाइन किया जा सके। I hope ये बेसिक से डेफिनेशंस आपने बचपन में सीखी है। वेल कंडीशन क्या है कि सर q क्या नहीं होना चाहिए, q कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, और p और q definitely integer होने चाहिए, और ये अपनी सिंपलेस्ट फॉर्म में होनी चाहिए। मतलब ऐसा नहीं बोलोगे कि sir 22 by let's say 4 is a fraction. I wouldn't say that this is a fraction or a rational number. It is a fraction, but it should be in its simplest form. मतलब इन दोनों का HCF 1 होना चाहिए। देखो इसको 2 से कैंसिल करो और इसको 11 से कैंसिल करो। So this is more of a fraction, although it was a fraction, but a proper fraction should be this. I hope you are getting my point, right? Proper fractions में तो कुछ और भी चीज़ें आती हैं कि पी जो है वो क्यू से छोटा होना चाहिए, फिर मिक्स्ड फ्रैक्शंस आ जाते हैं, इतनी डिटेल्स में आप नहीं भी जाएंगे तो चलेगा। प्रॉब्लम बस इतनी सी है कि हमें बस इतना चाहिए कि पी बाई क्यू फॉर्म में हो, पी और क्यू दोनों का HCF 1 हो, मतलब उनमें कुछ कॉमन ना हो, और सबसे ज़रूरी बात कि क्यू यानी डिनोमिनेटर ज़ीरो नहीं होगा। ये तो आपको सबको पता होगा। बहुत सारे क्वेश्चंस फंक्शन में आएंगे जहाँ पे हमें रेंज और डोमेन से डील करना होगा, तो हम यही इंश्योर करेंगे कि हमारा डिनोमिनेटर ज़ीरो नहीं है। I hope यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं है, कोई परेशानी नहीं है। रैशनल नंबर्स आपको समझ आए। अब देखो रैशनल नंबर की खास बात होती है, रैशनल नंबर की क्या खास बात होती है कि अलग अलग कैटेगरी के होते हैं। रैशनल नंबर्स में अलग अलग कैटेगरी होती हैं। कैटेगरी कैसी होती है कि सर जैसे मैं वन बाई थ्री को एक्सप्लोर करूँ तो वन बाई थ्री कैसा होगा, zero point three three three, और ये थ्री चलता चला जाएगा, मतलब ये थ्री खत्म नहीं होगा। तो ये एक इस तरह का खास रैशनल नंबर है which is you know non terminating but recurring, मतलब इसमें एक रिपीटेशन है, इसमें एक पैटर्न है, एक एक डिजिट बार बार रिपीट हो रहा है, बट हाँ टर्मिनेट नहीं हो रहा है। Still I am able to convert it into a P by Q form. कैसे कन्वर्ट करते हैं सीखा जा सकता है, बहुत बड़ी बात नहीं है, आपको सिखाया भी गया होगा। मेरा मसला है कि मैं आपको अलग अलग तरह के फ्रैक्शंस या रैशनल नंबर्स बताना चाह रहा हूँ। एक ऐसी कैटेगरी होती है जो टर्मिनेटिंग होते हैं। टर्मिनेटिंग मतलब क्या कि सर बेसिक नंबर, मतलब अगर लिख दिया टू पॉइंट सेवन थ्री तो एक नॉर्मल सा फ्रैक्शन है, इसको आप कन्वर्ट कर सकते हो पी बाई क्यू फॉर्म में। कैसे डेसिमल हटाओगे, मतलब टू पॉइंट सेवन थ्री को क्या लिखोगे, सेवन थ्री वाला डेसिमल हटा के हंड्रेड से डिवाइड कर दोगे, और चाहो तो सिंप्लीफाई कर दो। तो हाँ सर ये कैसा था, Terminating and non recurring, मतलब ये कहीं जाके टर्मिनेट भी हो गया और रिकर तो वैसे भी नहीं हो रहा है जैसे यहाँ हो रहा था। तो सर ये कैसा है? Recurring but non terminating, this was non recurring but terminating. तो दोनों ही पी बाई क्यू फॉर्म में कन्वर्ट हो गए। बट कुछ नंबर्स ऐसे होते हैं सर जिन्हें पी बाई क्यू फॉर्म में कन्वर्ट नहीं कर सकते। पी बाई क्यू फॉर्म में इसलिए कन्वर्ट नहीं कर सकते क्योंकि ना तो उनमें कोई रिपीटेशन होता है, यानी ना तो उनमें कोई पैटर्न होता है, और वो टर्मिनेट भी नहीं होते। वो they keep on coming, they keep on coming, मतलब आप निकालते जाओ हर बार एक नया नंबर आता है। जैसे पाई, पाई तो हमने स्टैंडर्ड मैनर में क्लोजेस्ट वैल्यू 22/7 ली है। पाई की एग्जैक्ट वैल्यू 22/7 नहीं होती है, पाई की एग्जैक्ट वैल्यू 3.14 के बाद चलती चली जाती है और डिजिट्स आते चले जाते हैं। अगर आप पाई को 22/7 लिख रहे हो तो 22/7 की थ्योरी से पाई एक रैशनल नंबर हो गया, but in reality pi is an irrational number, क्योंकि इरैशनल नंबर्स की डेफिनेशन कहती है कि ऐसे खास नंबर्स जो ना तो कभी टर्मिनेट होते हैं और ना ही उनमें कोई पैटर्न दिखाई देता है। मतलब आप अंडर रूट टू निकालो, आप अंडर रूट थ्री निकालो, आप अंडर रूट फाइव निकालो, जब इनकी रूट की वैल्यू निकालोगे तो चलते ही चले जाएंगे और चलते चले जाते हमें अच्छा लगता है अगर इनमें कोई पैटर्न होता है। इनमें कोई पैटर्न नहीं है, कोई लॉजिक नहीं है, कोई सीक्वेंस नहीं है, आप ढूंढते चले जाओ नंबर्स बनते चले जाएंगे। तो आप कहाँ से डेसिमल हटा के उसको कितने वन के बाद जीरो से डिवाइड करोगे, आप पी बाई क्यू फॉर्म में कन्वर्ट ही नहीं कर पाओगे। सो पॉइंट is, ऐसे सारे, अच्छा ऐसे नंबर्स होते हैं यहाँ, मतलब ऐसे नंबर्स होते हैं जिन्हें पी बाई, अच्छा आप बोलोगे कि सर फाइव है, फाइव इंटीजर है, होल नंबर है, natural number है और ये फ्रैक्शन भी है, ये एक रैशनल नंबर भी है क्योंकि फाइव बाई वन लिख सकता हूँ। But yes sir, there are certain numbers जिन्हें पी बाई क्यू फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता। I repeat, there are certain numbers जिन्हें पी बाई क्यू फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता। मतलब under root five under root five ही रहेगा, ये डेसिमल के बाद चलती चला जाएगा, आप उसका डेसिमल हटा ही नहीं पाओगे। आप उसका डेसिमल नहीं हटा पा रहे हो, मतलब, मतलब डेसिमल तो हटा सकते हैं बट डेसिमल के बाद मतलब वो एडजस्टमेंट नहीं कर सकते, आपको पता ही नहीं चलेगा वो कहाँ खत्म हो रहा है। मतलब उसकी एग्जैक्ट वैल्यू पता करने के लिए आपको हमेशा निकालते चले जाओगे, निकालते चले जाओगे, कभी खत्म नहीं होगा, ना कोई पैटर्न दिखेगा। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो ऐसे नंबर्स को पी बाई क्यू फॉर्म में नहीं लिख सकते, और ऐसे नंबर्स को अगर पी बाई क्यू फॉर्म में नहीं लिख सकते, अगर ऐसे नंबर्स को पी बाई क्यू फॉर्म में नहीं लिख सकते तो हम उन नंबर्स को कहते हैं इरैशनल नंबर्स। I hope आपको ये टर्म समझ आ रही है। मतलब प्लीज़ ऐसा मत सोचिएगा कि सर ऐसा भी तो लिख सकते हैं under root five by one, ये बन तो गया P by Q form, but हम अगर ऐसा करें तो हम मतलब बहुत बेवकूफ़ और नालायकों जैसी हरकत कर रहे हैं कि under root five by one में सर आपने इसको कहाँ, मतलब डेफिनेशन तो ये थी ना कि सर वो पी बाई क्यू फॉर्म होनी चाहिए और पी और क्यू दोनों क्या होने चाहिए, natural numbers. तो under root five anyway natural नहीं है, अंडर रूट फाइव तो रैशनल है क्योंकि खत्म ही नहीं हो रहा है ना, वो तो डेसिमल वाली वैल्यू है, वो तो एक फ्रैक्शन वैल्यू है, वो तो मतलब टर्मिनेट ही नहीं हो रहा है। तो प्रॉब्लम समझ आ रही है इरैशनल नंबर के साथ इशू क्या है। I hope आप रैशनल और इरैशनल को डिफरेंशिएट कर पा रहे हो क्योंकि बहुत बड़ा इशू है, इसे समझ में आना चाहिए, मतलब इसे सीखना होगा। तो पाई हो गया, ये सारी जो एक्सपोनेंशियल अपना ई होता है, ये सारी वैल्यूज you know इरेशनल नंबर्स है, मतलब कभी टर्मिनेट नहीं होते, इनमें कोई रिपीटेशन या पैटर्न नहीं होता है। मतलब तुम्हें समझाने के लिए एक एग्जाम्पल लेता हूँ। देखो जैसे एक बहुत शानदार सा क्वेश्चन है ये कि आपसे वो पूछ रहा है कि प्रूव करो कि लॉग 18 बेस 4 एक इरेशनल नंबर है। मतलब कितनी अजीब सी बात है कि ये एक इरेशनल नंबर है। तो मैं इसका कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेटमेंट ले लेता हूँ, मतलब ऐसी अलग अलग टेक्निक होती है मैथमेटिकल इंडक्शन और ये सब में। तो एक स्टेटमेंट में ये मान लेता हूँ कि चलो सर एक काम करते हैं, मान लेते हैं कि जो ये 18 बाय लॉग 18 बेस 4 है। अच्छा बाय the way कुछ लॉग की बेसिक प्रॉपर्टीज़ आपको पता होनी चाहिए। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले हम उन लॉग की बेसिक प्रॉपर्टीज़ को डिस्कस कर लेते हैं। तो एक बेसिक प्रॉपर्टी I hope आपको पता है, जैसे अगर आपको लिख के दे दिया है लॉग ऑफ एम एन, है ना, तो लॉग ऑफ एम एन को, मतलब लॉग जो एम एन का आप लेते हैं, आप, आप इसे I hope मैंने यहाँ बेस डिफाइन नहीं किया है, अगर बेस डिफाइन नहीं किया है मतलब ये नेचुरल बेस है, है ना। तो अगर लॉग एम एन लेना है तो I hope इसे मैं क्या लिख सकता हूँ, इसे मैं लिख सकता हूँ log of m plus log of, I am really sorry, this should be log of m plus log of n. So एक तो हमारा ये बेसिक सा फॉर्मूला है जो आपको पता होगा, बहुत स्टैंडर्ड से फॉर्मूले हैं। हम लॉगरिथम जब पढ़ेंगे तो मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा, बट अभी फिलहाल के लिए बस समझ लीजिए। एक लॉग का एक स्टैंडर्ड सा फॉर्मूला होता है जो आपको पता होगा, जैसे अगर कोई लिखे log m to the power n, तो I hope आपको पता होगा आप इस एन को फ्रंट में ला सकते हो। तो इसे मैं लिख दूंगा एन लॉग एम। ये एक और स्टैंडर्ड सा फॉर्मूला होता है जो आपने सीखा होगा। इसके अलावा एक और फॉर्मूला होता है, या रादर दो और फॉर्मूले होते हैं, उन्हें भी हम डिस्कस कर ही लेते हैं क्योंकि ये पूरा क्वेश्चन उसी पर बेस्ड है, मतलब लॉग की प्रॉपर्टीज़ पर। इसलिए लॉग के कुछ फॉर्मूले मैं आपको रिवाइज करवा दे रहा हूँ। ऑल्दो हम ये डिटेल में पढ़ेंगे लॉगरिथम चैप्टर में, बट स्टिल आप चीज़ें सीख लीजिए। जैसे अगर log m to the power n अगर ऐसा है, तो एक और बात है कि अगर मेरे पास लिखा हुआ है लॉग, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है एम, बट यहाँ पे है बेस ए और इस बेस की पावर है बी। I hope आपको समझ आया ये क्या है, log m at base a to the power b। तो मैं इसे क्या लिख सकता हूँ सुनना, जब यहाँ पे m की पावर n था तो n front में आया एज it is, but जब बेस की पावर b है तो आप उसका रेसिप्रोकल फ्रंट में लाते हो। मतलब a की पावर अगर b था तो b सामने तो आएगा, लेकिन कैसे आएगा, I repeat, b सामने तो आएगा लेकिन b कैसे आएगा, इस फॉर्म में। तो ये हो जाएगा वन बाई बी, और आप ऐसा कैसे लिख देंगे log m at base a। I hope आपको समझ आया, बड़ी सिंपल सी बात है। जब बेस को किसी पावर तक रेज किया जाता है तो उस पावर का रेसिप्रोकल आगे फ्रंट में आ जाता है। आप प्लीज़ इस प्रॉपर्टी को याद रखिएगा। इसके अलावा मेरे ख्याल से कोई और प्रॉपर्टी नहीं है, बहुत बेसिक सी ये प्रॉपर्टीज़ हैं, इन्हीं पर बेस्ड ये क्वेश्चन है। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम साथ में ट्राई करेंगे। क्वेश्चन में क्या लिखा गया है, वो बोल रहा है कि चेक करके बताओ कि लॉग 18 बेस 4 एक इरेशनल नंबर है, ये प्रूव करो। मैं एक काम करता हूँ सर, मैं मान लेता हूँ कि ये एक रैशनल नंबर है। और सर अगर कोई रैशनल नंबर होता है तो डेफिनेशन क्या कहती है कि दुनिया के सारे rational numbers p by q form में कन्वर्ट किए जा सकते हैं। I repeat, दुनिया के सारे नंबर्स p by Q form में कन्वर्ट किए जा सकते हैं। और अगर ऐसा है तो एक काम करते हैं, अगर मैंने मान लिया कि ये एक रैशनल नंबर है, अगर मैंने मान लिया कि रैशनल नंबर है, तो कहना है इसे लॉग ऑफ 18 बेस 4 को मैं p by Q लिख सकता हूँ ऑनलाइन स्टूडेंट्स। I hope आपको ये बात समझ आई।
और अगर लॉग 18 बेस 4, अब 18 में मुझे कुछ दिख रहा है, देखो मुझे फीलिंग आ रही है कि यहाँ 4 है या 18 है, तो कुछ कुछ करके मैं यहाँ से कुछ चीज़ें बना सकता हूँ। बाय the way एक और प्रॉपर्टी डिस्कस कर लेते हैं कि आपको ये बात पता है कि log of something at the same base is called 1। I hope आपको ये प्रॉपर्टी पता है बड़ी डिटेल में कि log a base a 1 होता है। और एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ की लॉग बना कैसे, मतलब इवेंचुअली मैंने लॉग बहुत हद तक थोड़ा थोड़ा पढ़ाई दिया है, लॉग बना कैसे वो मैं समझाने जा रहा हूँ। मान लो जैसा कि यहाँ लिखा हुआ है a to the power x is equal to y, अगर लिखा हुआ है a to the power x is equal to y, जब एक्सपोनेंट से हमने डील करना शुरू किया तो वहीं से उस प्रॉब्लम को आसान बनाने के लिए हमने लॉगरिथम ईजाद किया। तो लॉगरिथम होता क्या था समझो, मैं दोनों तरफ लॉग ले लेता हूँ बेस ए पर, I repeat, मैं दोनों तरफ ले लेता हूँ लॉग बेस ए पर। तो जैसे ही आपने दोनों तरफ लॉग लिया तो ये हो जाएगा log a to the power x, और यहाँ पे ले लिया है बेस ए, और यहाँ पे भी ले ले रहा हूँ मैं लॉग बेस ए पर, तो ये हो जाएगा log y base a. I hope आपको ये बात पता है, ये अगर ए की पावर x है तो x front में आ जाएगा, और जैसे ही x front में आएगा तो ये हो जाएगा x, और यहाँ पे लिखा है log a base a, और I hope मुझे बताने की जरूरत नहीं है, जैसे ही लिखा है log a base a मतलब हो जाएगा 1, और इस तरफ क्या लिखा हुआ है log y base a, तो x is equals to log of y base a। इसका क्या मतलब है या ये क्यों किया जा रहा है वो प्लीज समझने की कोशिश करिएगा। There is an intent behind doing it. मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर मेरे पास कुछ ऐसा है तो मैं उसको ऐसे में कन्वर्ट कर सकता हूँ, या मैं उल्टा कहना चाह रहा हूँ, मैं कहना चाह रहा हूँ कि अगर मेरे पास कुछ ऐसा है तो मैं इसे कुछ ऐसा लिख सकता हूँ। सुनिएगा ध्यान से, कभी भी जीवन में कोई आपसे कहे that log y base a is equals to x, तो जब आप एंटी लॉग लेना चाहेंगे तो आप डायरेक्टली लिख सकते हैं कि sir this base when raised to this power x results into this y। क्या आपको ये लाइन समझ आई? मैं क्या कह रहा हूं कि सर ये जो बेस ए है, सर ये जो बेस ए है, ये जो बेस ए है, अगर इसे इस पावर x तक रेस करो तो ये y के इक्वल होता है। देखो क्या आप थोड़ा सा रिलेशन निकाल पा रहे हो? I hope आपको ये समझ आ रहा है। मैं एक और एग्जाम्पल के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ, ध्यान से सुनिएगा। एक और एग्जाम्पल लेकर हम करते हैं, वापस हम इस क्वेश्चन पे आएंगे, बट फिलहाल के लिए वो एग्जाम्पल के थ्रू हम चीज़ें वर्कआउट करते हैं, इस पर मैं वापस आऊँगा, है ना। थोड़ी सी बस मैं क्लैरिटी देना चाह रहा हूँ। जैसे मेरे पास एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ, लिखा हुआ है कि let's say 10 का क्यूब जो है वो होता है 1000, है ना। मैं क्या कर रहा हूँ, दोनों तरफ लॉग ले ले रहा हूँ बेस 10 पर, तो लॉग बेस 10 पर लिया तो क्या हो गया, ये हो जाएगा log 10 cube base 10 is equal to 1000। I hope आपको यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं, I am really sorry, ये 1000 नहीं होगा, ये होगा log of 1000 at base 10, है ना।
I hope यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं है किसी भी स्टूडेंट को। इस थ्री को मैं फ्रंट में ले आऊँगा, log ten base ten one होगा। So this three is equal to log of one thousand at base ten. अब इस लाइन का मतलब क्या है, इस पॉइंट का सिग्निफिकेंस क्या है, मैं वो सिखाना चाह रहा हूँ। बड़ी आसान सी बात है क्लास। इसका ये मतलब है कि सर अगर इस बेस टेन को इस पावर तक रेस करोगे, अगर इस बेस टेन को इस पावर तक रेस करोगे तो it will result into this, it will result into this, it will result into this. I hope आपको ये एंटी लॉग वाली प्रोसेस समझ आ रही है। मतलब मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर आपको कुछ ऐसा दिखे तो क्या आप ऐसा बना पाओगे, बस यही हमारा मसला है। I hope you got my point. अगर मैं बहुत बेसिक से स्टैंडर्ड सी लैंग्वेज में सिखाना चाहूँ तो मैं आपको ये सिखाना चाह रहा हूँ कि अगर कभी भी ऐसा दिखे, जैसे मान लो लिखा हुआ है log b base a is equals to m, तो हम सिर्फ क्या कर रहे होंगे, हम बड़ी बेसिक सी ऑपरेशन परफॉर्म कर रहे होंगे। ऑपरेशन ये होगी कि मैं इस ए को पावर एम तक रेस करूंगा, मतलब मैं लिखूंगा a to the power m और उसको इक्वल कर दूंगा इसके, किसके, इस बी के। बस इतनी सी बात है। तो डायरेक्ट ये कन्वर्जन याद रखिए, चीज़ें बहुत आसान है। अगर ये याद रहेगा तो आप बहुत इजीली लॉग पर बेस्ड क्वेश्चंस वर्कआउट कर पाएंगे। तो वापस आते हैं क्लास हमारे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन था कि आपको प्रूव करना था लॉग 18 बेस 4 एक इरेशनल नंबर है। हमने एजम्पशन लिया कि लॉग 18 बेस 4 एक रैशनल नंबर है। मैंने बहुत सारी हिंट, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको दी है, आप खुद से एक बार ट्राई करिए और फिर हम इसे साथ में डिस्कस करेंगे। Pause the video and try this here. चलिए, I hope आपने ये क्वेश्चन ट्राई किया, हुआ या नहीं वो अलग बात है, हम साथ में ट्राई करेंगे और इस क्वेश्चन को खत्म करेंगे और आप सीखेंगे कि मैथ्स कितनी अमेजिंग और शानदार सी चीज़ है और मैथ्स से आप चीज़ों को कितने अलग-अलग तरीक़ों से सोच सकते हो। हमें प्रूव करना था कि लॉग 18 बेस 4 एक इरेशनल नंबर है। So I started working on an assumption कि let's assume कि सर लॉग 18 बाई 4 नहीं है, लॉग 18 बाई 4 एक रैशनल नंबर ही है और हमें पता है कि अगर कोई रैशनल नंबर है तो वो पी बाई क्यू फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है। अब एक बात समझो क्लास, अ, अभी फिलहाल के लिए मैं पी बाई क्यू फॉर्म नहीं लेता हूँ, है ना, मैं इसको बाद में डील करूंगा। क्या मैं लॉग 18 बाई 4 को लॉग के बेसिक्स की हेल्प से सिंप्लीफाई कर सकता हूँ? सबसे पहली प्रॉपर्टी, क्या मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ, लॉग 18 को, लॉग 18 को टू इंटू नाइन, I hope हम ऐसा लिख सकते हैं। और जब जैसे ही लॉग 18 को टू इंटू नाइन लिखूंगा, मैं प्रॉपर्टी यूज करूंगा log m n which can be log m plus log n। तो मैं लॉग 18 को टू इंटू नाइन लिख के मैं क्या लिख दे रहा हूँ क्लास, मैं इसे लिख रहा हूँ log 2 base 4 plus log 9 base 4। I hope यहाँ तक आपको चीज़ें समझ आ रही हैं बहुत ईजीली। आगे बढ़ते हैं क्लास। अब जब मुझे ये दिख रहा है तो मैं कुछ और प्रॉपर्टीज यूज़ करना चाह रहा हूँ। मैं बेसिकली एक तो खास तौर से ये वाली प्रॉपर्टी अभी यूज़ करने वाला हूँ और एक खास तौर से ये वाली प्रॉपर्टी यूज़ करने वाला हूँ। तो हम क्या करने वाले हैं क्लास, हम दोनों प्रॉपर्टीज अप्लाई करेंगे, बहुत ध्यान से देखिएगा। मैं बोलता हूँ कि सर यहाँ पे इस 4 को क्या मैं ऐसा लिख सकता हूँ, बहुत ध्यान से सुनना, इस 4 को क्या मैं लॉग 2 तो ऐसा कैसा, बट 4 को 2 का स्क्वायर लिख सकता हूँ। I hope आपको ये प्रॉपर्टी क्लिक हुई।
दूसरी चीज़, क्या मैं सर यहाँ पे लॉग नाइन को नाइन को क्या मैं थ्री का स्क्वायर लिख सकता हूँ? मतलब मैं इसको ऐसा लिख सकता हूँ क्या, log three square base four. I hope यहाँ तक आपको बातें समझ आई। बस ये नोट डाउन कर लीजिए। Moving towards the next slide. मतलब हमारे पास जो दो स्लाइड्स हैं वो क्या हैं क्लास, हमारे पास जो अभी क्वेश्चन में स्टेप बन के आ रही है वो ये है कि log two base two to the power two है ना, प्लस जो पिछली स्लाइड में हमारे पास कंटेंट था वो था log three square at base two square. I think यही था, एक बार बस क्रॉस चेक कर लेते हैं। uh, जो था log three square at base four, okay, so that was log of log of three square at base four, और उस बेस फोर को भी मैं टू स्क्वायर लिख ले रहा हूँ। I think यहाँ तक हमारे पास चीज़ें हैं। अब अगर मैं इसे सिंप्लीफाई करना चाहूँ तो मैं इसे क्या लिखूंगा क्लास, बहुत ध्यान से देखिएगा। मैं अगर इसे सिंप्लीफाई करूँ तो मैं इसे लिखूंगा, एवरीवन प्लीज पे अटेंशन। पहली बात तो ये जो बेस में इसकी जो पावर है it can be brought to the front. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, I hope ये पता होगा कि पावर अगर यहाँ पर है तो ये रेसिप्रोकेट होके आती है। तो अगर यहाँ पर ये टू है तो ये हो जाएगा वन बाई टू और ये हो जाएगा लॉग टू बेस टू। तो I think जीवन अभी तक बहुत सॉर्टेड सा है, बहुत सिंपल सी चीज़ें हैं। प्लस जब आप यहाँ पर चीज़ें करेंगे तो ये है थ्री स्क्वायर। अब जब ये थ्री का स्क्वायर है तो कहना इसे स्क्वायर फ्रंट में आ जाएगा तो ये हो जाएगा टू। और सर ये जो टू का स्क्वायर है, ये ये जो हमारी वैल्यू है ये बेस की पावर है तो रेसिप्रोकेट होके आएगी तो वो हो जाएगा दूसरा टू। और अब जो चीज़ बच रही है वो क्या होगी क्लास, हमारे पास होगा log three base two, so this is log three base two. तो अभी तक I think चीज़ें बहुत सॉर्टेड है, मैंने बस कुछ नहीं किया, log एटीन बेस फोर को सिंप्लीफाई किया। सिंप्लीफाई करते करते मुझे क्या मिल रहा है sir, log two base two one होता है। तो सर एक चीज़ तो बहुत सॉर्ट आउट हो गई कि हम पी बाई क्यू के करीब हैं, मतलब हमें यहाँ तो वन बाई टू मिल गया, मतलब शायद बात बन जाए आप गलत हो सर कि वो इरेशनल नहीं है, वो रैशनल ही है। देख लेते हैं, यहाँ पे टू बाई टू वन हो जा रहा है और ये जो चीज़ बन रही है ये हो रही है लॉग थ्री बेस टू, है ना। अच्छा, किसी रैशनल नंबर में रैशनल नंबर ऐड करेंगे तो रैशनल बन जाता है, मतलब I hope you तुम्हें पता है ए बाई बी को सी बाई डी से ऐड करेंगे तो एक नया रैशनल नंबर बन के आ जाता है। तो सर हाँ ये तो रैशनल नंबर है, तो अगर ये और रैशनल हो जाए तो इन दोनों का सम भी रैशनल ही हो गया, तो बड़ी बेसिक सी बात है। तो एक काम करते हैं, मैं मान ले रहा हूं अब कि ये जो दूसरा वाला नंबर है जो अभी तक हमें पता नहीं चल रहा है ये एक रैशनल नंबर है। मतलब मैं क्या मान ले रहा हूं कि लॉग थ्री बेस टू एक रैशनल नंबर है, और सर अगर लॉग थ्री बेस टू अगर रैशनल नंबर है तो मैं इसे p by q form में कन्वर्ट कर सकता हूं। अब हम एक फॉर्मूले की तरफ जाएंगे। कौन सा फॉर्मूला क्लास? बड़ा इंपॉर्टेंट सा फॉर्मूला जो आपको सिखाने की काफ़ी कोशिश की गई, ये फॉर्मूला I hope आपको ये याद है। कौन सा फॉर्मूला? कि अगर लॉग बी बेस ए लिखा हुआ है m के इक्वल, तो इस a को m तक अगर रेस किया जाए तो वो a to the power m b return करती है। अगर यही प्रॉपर्टी मैं यहाँ अप्लाई करूं तो कहना है से सर बहुत सिंपल सा ऑब्जर्वेशन है, बस आप ध्यान से देखिए। क्या ऑब्जर्वेशन है सर कि सर आप टू को रेस करिए इस p by Q तक, मतलब आप क्या लिखोगे टू की पावर p by Q।
और ये टू की पावर पी बाई क्यू किसके इक्वल होगी सर? ये इक्वल होगी थ्री के। I hope यहाँ तक कोई कंफ्यूजन नहीं है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं दोनों तरफ पावर क्यू तक रेस कर दे रहा हूँ। जैसे ही आप दोनों तरफ पावर क्यू तक रेस करोगे तो इसको भी पावर क्यू तक रेस किया, इससे भी पावर क्यू तक रेस किया। And I hope you are realising ये पावर क्यू इस पावर क्यू से कैंसिल हो जा रही है। तो जो फाइनल इक्वेशन बन के आ रही है वो रही है टू की power p is equal to three to the power q. अब एक बात सोच के बताओ, ज़रा दिमाग लगा के सोच के बताओ, टू की कोई सी भी पावर, टू की कोई सी भी पावर, टू की पावर टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर फोर, मतलब सब इवन होने वाली है। टू की पावर टू फोर, टू की पावर थ्री एट, टू की power four sixteen, thirty two, two fifty six, सब कुछ चलता चला जाएगा। ये सब क्या होंगी? इवन। मतलब लेफ्ट हैंड साइड पे मुझे सारे इवन मिलेंगे। और थ्री की पावर सोचो, कोई नंबर इवन बनता ही तब है जब उसमें one of the factors is even. अब थ्री को मल्टीप्लाई थ्री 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 करते जाओगे तो सारे odd into odd into odd, मतलब three into three into three into three चलते ही चला जाएगा। और जब ऑड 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 मल्टीप्लाई होंगे तो ऑड कभी भी ऑड के प्रोडक्ट से इवन नहीं बनता है। मतलब कोई भी नंबर इवन होता ही इसलिए क्योंकि उसमें कोई ना कोई टू मौजूद है। आप देखो, आप लेट्स से सिक्सटी फोर लो, सिक्सटी फोर में टू होता है। आप वन जीरो टू लो, वन जीरो टू टू से डिविजिबल है। तो कोई भी नंबर इवन कब होता है? जब वो टू से डिविजिबल है। अब जब थ्री की आप कोई सी भी पावर ले लो, थ्री का स्क्वायर, थ्री की पावर फाइव, थ्री की पावर ट्वेल्व, कुछ भी ले लो, उन सब में three into three into three into three हो रहा है, तो वो कभी भी इवन नहीं होने वाला है। मतलब ये जो साइड है राइट हैंड साइड, वो हमेशा क्या होगी, I am really sorry, ये जो राइट हैंड साइड होगी ये हमेशा एक ऑड नंबर होगी। इसका मतलब है कि लेफ्ट हैंड साइड हमेशा इवन है, राइट हैंड साइड हमेशा ऑड है। तो क्या ये दोनों साइड कभी इक्वल होगी? Impossible. And if it is impossible, the assumption you took is impossible, मतलब that was wrong. मतलब log 3 base 2 cannot be represented as p by q. And if it cannot be represented in terms of p by q, it means log 3 base 2 is not a rational number. And if it is not a rational number, ये पूरा नंबर एक इरैशनल नंबर ही है। तो आपको इसे क्लेम करना या कहना सही होगा कि log 18 base 4 is an irrational number. I hope आपको एक पूरा क्वेश्चन, इसका एक्सप्लेनेशन समझ आया, पूरी डिटेल में आपको क्लैरिटी मिली कि चीज़ें कैसे होती हैं। थोड़ी और चीज़ें पढ़ते हैं क्लास, बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत बेसिक बेसिक सी चीज़ें फाइनली कल्मिनेट करेंगे। Everyone, the next thing which comes out is real numbers. अभी तक हमने सारी चीज़ें डिस्कस की, अब फाइनली real numbers को एक्सप्लोर करेंगे। जितने भी नंबर्स हैं दुनिया के जो नंबर स्केल पर प्लॉट किए जा सकते हैं, इस तरह के सारे नंबर्स को वी कॉल real numbers. मतलब any number which can be plotted on you know number scale. और इसमें सब आता है, इसमें फ्रैक्शन आते हैं, इसमें इरेशनल नंबर आते हैं, इसमें रैशनल नंबर्स आते हैं, इसमें सारे हमारे जितने भी नंबर्स होते हैं सब आ जाते हैं। मतलब integer, non negative integer, zero, whole number, natural number, ये सब मतलब बेसिकली है तो सब सुपर सेट सबसेट ही ना। तो real number is the super set, is the bigger set. और जब हम कॉम्प्लेक्स पढ़ेंगे तो कॉम्प्लेक्स सबका सुपर सेट होता है, उसमें से सब कुछ डिराइव होता है। बट अभी जब तक आपने कॉम्प्लेक्स नहीं पढ़ा है तो आप अभी सुपर सेट एज्यूम कर सकते हो real numbers. देखो मैं समझाता हूँ, Real number से पहले मैं तुम्हें यही समझाता हूँ, ये कॉम्प्लेक्स पे हम बाद में बात करेंगे, प्योरली रियल क्या होते हैं, प्योरली इमेजिनरी क्या होते हैं, हम इस पर भी बात बात करेंगे। आप अभी इस चीज़ को यहाँ से समझिए कि हमारे पास होंगे real numbers. रियल नंबर में वो नंबर जो पी बाई क्यू फॉर्म में आ जाएँ वो होंगे रैशनल, और वो नंबर जो पी बाई क्यू फॉर्म में ना आए, मतलब जो you know non terminating और यू नो नॉन रिकरिंग, मतलब उनमें ना कोई रिपीटेशन है ना ही वो टर्मिनेट हो रहे हैं, ऐसे नंबर्स आर इरेशनल नंबर, जैसे अंडर रूट फाइव, पाई, ई, ये सारे नंबर्स। अब रैशनल में भी हमने integers, देखो वो आई और जेड दोनों से डिनोट कर रहे हैं ना, तो दोनों ही सही हैं टू बी वेरी ऑनेस्ट। और नॉन integers, अब अगर integers की बात करूं तो integers में क्या होंगे क्लास, नेगेटिव, ज़ीरो और पॉजिटिव, है ना। और पॉजिटिव को ही हम natural numbers भी कहते हैं, और ज़ीरो को इंक्लूड कर लें तो वो सारे होल नंबर्स बन जाते हैं। तो ये वो सारी बातें हैं जो अभी तक हमने डिस्कस की। अगर real numbers को लेके कोई कंफ्यूजन है तो पूछिए। आई थिंक real numbers बड़े सिंपल से नंबर होते हैं। इन नंबर्स को हम ज्योमेट्रिकली कहीं भी प्लॉट कर सकते हैं, मतलब आप माइनस फाइव को भी प्लॉट कर सकते हो, आप zero, one by two, under root five, pi, ये सारे नंबर्स natural नंबर है, मतलब ये सारे नंबर्स हमारे नंबर स्केल पे प्लॉट किए जा सकते हैं। तो इन सारे नंबर्स को अगर नंबर स्केल पे प्लॉट किया जा सकता है, even you know rational, irrational, सब सब तरह के नंबर्स, तो इन सबको अगर प्लॉट किया जा सकता है तो ये सारे numbers are called real numbers. I think numbers को लेके आपको सारी क्लैरिटी है और अब कोई कंफ्यूजन नहीं है इस चैप्टर को लेकर, और इस चैप्टर को हम आगे कंटिन्यू करेंगे अगले लेक्चर में। फिलहाल के लिए आई होप आपको पता है that magnet brains का IIT-JEE NEET या रादर सारे segments are absolutely free of cost. आपको सारे क्वेश्चन, सारे लेक्चर्स, सारी डीपीपी, सारे प्रैक्टिस मटेरियल, सब कुछ you get it free of cost, सब कुछ फ्रीली अवेलेबल है। You just need to watch the videos and practice the material provided to you. Apart from that, सबसे ज़रूरी बात, अगर ये वीडियोस आपको ठीक लग रहे हैं, अच्छे लग रहे हैं, पसंद आ रहे हैं, लाइक करिए। अगर इन वीडियोस में आपको कंटेंट ऐसा लग रहा है जिससे आप हमेशा जुड़े रहना चाहते हैं, बने रहना चाहते हैं, अपडेटेड और नोटिफाइड रहना चाहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। And finally if you feel that इतना अच्छा मटेरियल, इतनी मेहनत किया गया, इतना फाइनली क्रिएट किया हुआ प्रोडक्ट किसी के भी काम आ सकता है, specially those who are in need, जिनके, जिन्हें इनकी सच में ज़रूरत है, जो इन्हें अफोर्ड नहीं कर सकते, तो प्लीज़ उनसे इसे शेयर करिए। With that, I believe we can call it a day. Thank you so much.